हम्म। चैप्टर का नाम है आज इसमें diffraction of light. Diffraction of light. ऐसा नहीं कि लाइट का डिफ्रैक्शन डिफ्रैक्शन केवल लाइट में होता है, डिफ्रैक्शन ऑल वेव्स में होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में भी डिफ्रैक्शन हो जाएगा, मैकेनिकल वेव्स में भी हो जाएगा, साउंड का भी डिफ्रैक्शन होता है, लाइट में भी डिफ्रैक्शन होता है। तो डिफ्रैक्शन लाइट का फेनोमेना भी है, मतलब सभी वेव्स में डिफ्रैक्शन हो सकता है, है ना। तो diffraction of light, क्योंकि लाइट भी travel in the form of wave. Light क्या है, एक तरह की वेव है। एक्चुअल में लाइट अगर पूछे कोई लाइट क्या है, तो एक वेव है, ठीक है ना। शुरुआत करते हैं हम diffraction of light. तो diffraction of light क्या है, देखो इसके ऑब्जर्वेशन पढ़ेंगे हम शुरुआत में। ऑब्जर्वेशंस क्या हैं, मतलब हमने रिसर्च करी, जब एक्सपेरिमेंट किए तो क्या क्या ऑब्जर्व किया हमने, है ना, किसकी हेल्प से, एपेटस की हेल्प से। तो शुरुआत कर रहे हैं। तो देखो पहला ऑब्जर्वेशन जो था शुरुआत में जब किया गया कि स्लिट से किया, जैसे एक हमने क्या ले ली यहाँ पे, एक स्लिट ले ली ऐसे, एक स्लिट, ये हमने एक सिंगल स्लिट ले रहे हैं। कैसी, सिंगल स्लिट। एक स्क्रीन लिया, ये स्क्रीन ऐसे, है ना, और एक इधर मैं बना देता हूं, इधर इतना बना देता हूं, एक स्लिट ये, कितनी स्लिट है, एक ही है, डबल डबल है, सिंगल स्लिट, ये सिंगल स्लिट ली है। देखो पहले हम स्लिट बनाते थे ऐसे कि एक स्क्रीन लगा ली थी ऐसे, और इसमें एक स्लिट बना दी हमने ऐसे ऐसे, तो ये हो गई स्लिट, तो सिंगल स्लिट, है ना। तो ये स्लिट कैसी थी, एक स्क्रीन ली थी हमने ऐसे, और इसमें एक होल ऐसे किया था ऐसे, है ना। तो इसमें भी एक ऐसे ही होल किया है, थोड़ा सा मैंने उसे जूम करके दिखा दिया है, और थोड़ा सा इसको ऐसे मैंने डार्क कर दिया है यहाँ पे, ऐसे ऐसे लेके नहीं ऐसे, इसको एक स्क्रीन दिखा रहे हैं हम यहाँ पे ऐसे, है ना, एक स्लिट दिखा रहे हैं ऐसे, और ये इस तरह से भाई, ये ऐसे, इसको ऐसे दिखा दिया मैंने, एक सिंगल स्लिट ली। अब इसके सामने क्या करते थे हम, यहाँ एक और स्क्रीन रखते थे और दो स्लिट बनाते थे, एक स्लिट ये रही और एक स्लिट ये रही, एस वन एस टू। तो इस स्लिट को अगर दिखाना चाहें तो आप ऐसे दिखा सकते हो कि एक स्लिट ये ले ली और एक स्लिट ये रही आपकी, और एक स्लिट ऐसे, थोड़ा सा मोटा करके स्क्रीन को दिखा दूं ऐसे ऐसे। तो यहाँ पर डबल स्लिट ली थी हमने, लेकिन स्लिट का मतलब समझते हो, स्लिट क्या होती है आपका, एक पेपर एक स्क्रीन लो ऐसे, और ऐसे स्क्रीन लेके उसमें एक ऐसे छेद कर दो, है ना, उसको बोलते हैं स्लिट। तो एक स्लिट ली है ये, ठीक है। और ये स्लिट की क्या है, ये वाली, ये स्लिट की विड्थ है डी। डी क्या है यहाँ पे, विड्थ ऑफ स्लिट। तो नेम पे ध्यान दो, डी क्या है, विड्थ ऑफ स्लिट।
जबकि यहाँ जो डी था वो विड्थ नहीं थी स्लिट की, यहाँ पर D S one S two के बीच की सेपरेशन थी। डी क्या है? D separation between slit S one and S two. तो यहाँ डी इस स्लिट की विड्थ नहीं थी, इस स्लिट की ये वाली विड्थ नहीं थी कि ये कितना विड्थ है इसकी डी। हम मानते थे इसकी विड्थ कितनी है, डब्ल्यू वन मानते थे। ये width of slit one, width of slit ऐसे डब्ल्यू वन, इसकी विड्थ डब्ल्यू टू मानते थे, विड्थ ऑफ स्लिट टू, ये विड्थ ऑफ स्लिट टू, हम्म, ये width of slit S one की W one, width of slit two W two. ये डी जो था वो विड्थ नहीं थी स्लिट की, ये सेपरेशन थी slit S one S two interference of light में, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट्स में। लेकिन अब हम यहाँ कह रहे हैं कि हमारे पास एक सिंगल स्लिट है ओनली, जैसे ये सिंगल स्लिट है यहाँ पे, यहाँ डबल स्लिट करी थी एस वन एस टू, ये सिंगल स्लिट यहाँ पे, तो हमारे पास एक सिंगल स्लिट है और सिंगल स्लिट की विड्थ की बात कर रहे हैं कि वो स्लिट कितनी चौड़ी है डी। बहुत सी किताबों में इसको हम ए भी मानते हैं, कभी कोई ए सिंबल मान लेता है कि विड्थ ऑफ स्लिट ए, जैसे कंफ्यूजन ना हो इस डी और ए के साथ। तो डी इंटरफेरेंस ऑफ लाइट में जो डी था वो विड्थ नहीं थी स्लिट की, एस वन एस टू के बीच की सेपरेशन थी, ठीक है। इस पर नोट, नोट करने वाला पॉइंट है ये। और यहाँ हमने जो ए डी मानी है, डी कंसिडर करेंगे, मैंने नोट्स में डी मानने के रखी है डी, ये विड्थ है स्लिट की, कि स्लिट कितनी चौड़ी है उसकी विड्थ डी, ठीक है। कॉन्सेंट्रेट किया आपने वाला पॉइंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़े हैं तो ये कोई एक स्क्रीन है, इससे काफी दूरी पर है, एक मीटर के डिस्टेंस पर, लेकिन मैं पास ही बना देता हूँ, है ना। ये मैंने एक पास बना दी, इसलिए स्क्रीन है, ये कैपिटल डी दूरी, कैपिटल डी, जिस स्लिट और स्क्रीन के बीच की सेपरेशन, ये स्क्रीन है ना। और ये जो है एक मीटर के ऑर्डर की होती है, एक मीटर, एक मीटर के ऑर्डर की, काफी डिस्टेंस लार्ज होती है, एक मीटर इतना होता है, लेकिन मैंने पास ही बना दिया है, ठीक है। अब इसमें हम ऑब्जर्वेशन वन, ये हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, ऑब्जर्वेशन वन, कॉन्सेंट्रेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब एक्सपेरिमेंट में ये ऑब्जर्व किया हमने कि हमने भाई एक स्लिट ली, सिंगल स्लिट जिसकी विड्थ डी थी, उससे कैपिटल डी डिस्टेंस पर एक स्क्रीन रख दी। फिर क्या किया, इस पर एक पैरेलल लाइट डाली, है ना। पैरेलल कैसे, ऐसे एक लाइट डाली, ऐसे पैरेलल लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं, ये लाइट इंसिडेंट करी देखो ऐसे, इस पर ये पैरेलल लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं हम। ऐसे कह दो कि हम पैरेलल लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं, या ये कह दो कि हम एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट कर रहे हैं, ऐसे, है ना, एक लाइट इंसिडेंट करी, पैरेलल लाइट ये ऑब्जर्व कर रहे हैं हम, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, ठीक है, कि हमने एक इस पर जिस एक स्लिट है, सिंगल स्लिट, उसकी विड्थ डी है और इससे कैपिटल डी डिस्टेंस पर एक स्क्रीन रख ली और रख के इस पर एक पैरेलल लाइट इंसिडेंट करी, तो ये हमने एक पैरेलल लाइट इंसिडेंट करी है ऐसे, ठीक है। और ये तो पैरेलल लाइट इंसिडेंट करी ऐसे कह दो, या इस पर एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट किया। वेव फ्रंट कैसे बनाते थे याद है आपको? जो वेव फ्रंट बनाते थे वो रेज के कैसे होता था, परपेंडिकुलर। तो ये जो मैंने लाइन बनाई है this is a plane wave front, और प्लेन वेव फ्रंट तभी इंसिडेंट हो सकता है जब रेज कैसी हो, पैरेलल। तो बहुत से टीचर ऐसे कहते हैं कि इस स्लिट, सिंगल स्लिट पर जिसकी विड्थ डी है, इस पर एक प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट करें, या ऐसे कह सकते हो कि इस पर जो रेज इंसिडेंट करी है वो पैरेलल इंसिडेंट करी है। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया भाई? अब हमने जो ऑब्जर्व किया इस वाले केस में वो क्या किया, किस वाले केस में ऑब्जर्व करा ये भी बता देता हूं। जब जो डी है, देखो ये लाइट है, लाइट रेज है, ऐसे सीधी चल रही है, तो लाइट रेज है उसकी वेवलेंथ लैम्डा है, मोनोक्रोमेटिक सोर्स से आ रही है लाइट, वेवलेंथ लैम्डा है। What is the lambda? Wavelength of light, wavelength of light, ऐसे रे, लाइट रे कह दो या वेव के फॉर्म में ट्रेवल कर रही है लाइट, तो वेवलेंथ ऑफ लाइट रे। अब ये हमने कंसीडर किस वाले केस में किया है कि डी लार्ज है भाई, डी कैसा है, लार्ज, ये जो विड्थ है वो बड़ी है। कितनी बड़ी है सर? भाई डी लार्ज है तो कितनी बड़ी है? तो हमने कहा भाई ऐसा है कुछ डी लैम्डा से बड़ा है, है ना, डी इस लाइट जो यूज कर रहे हैं उसकी वेवलेंथ से ग्रेटर है। इसी पे ध्यान देने वाला पॉइंट है कि हमने ये ऑब्जर्व कब किया, ये हमने ऑब्जर्व किया इस वाले केस में कि जब डी जो विड्थ ऑफ स्लिट है वो लार्ज है एज कंपेयर टू जो हम लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं उसकी वेवलेंथ के कंपेयरिंग लार्ज है, है ना। इस कंडीशन में हमने क्या ऑब्जर्व किया, इस वाली कंडीशन में हमने क्या ऑब्जर्व किया, तो हमने देखा भाई कि लाइट जो है ये लाइट सीधे चली गई ऐसे, ये साइड ये लाइट ऐसे। तो हमने देखो ये चीज नहीं देखी, हम लाइट को नहीं मालूम पड़ेगा कि हम लाइट ऑब्जर्व किया कि लाइट सीधे जा रही है। हमें ऑब्जर्व क्या होगा बताऊं, हमें ऑब्जर्व होगा कि ये वाला जो पोर्शन है स्क्रीन का, ये वाला जो पोर्शन है ये इल्यूमिनेटेड रीजन हो गया। इल्यूमिनेटेड रीजन समझते हो ना, मतलब यहाँ लाइट पहुंच गई और लाइट पहुंची तो यहाँ एक लाइट का स्पॉट दिखाई दे रहा है हमें, है ना। लाइट का स्पॉट का मतलब है यहाँ पे एक ब्राइट बैंड दिख रहा है हमें, जैसे हटाता हूँ थोड़ा सा, अगर इस स्क्रीन को दिखाऊं कि स्क्रीन कैसे जानते हो यहाँ, ऐसे तो नहीं कि एक स्ट्रेट लाइन है, एक स्क्रीन है ऐसे, एक स्क्रीन ऐसे और एक स्क्रीन ऐसे है, तो उसको अगर मैं यहाँ दिखाता हूँ साइड से तो जरा कैसे दिखाएँगे कि भाई स्क्रीन यहाँ बना, इस स्क्रीन को मैं यहाँ बना देता हूँ कि मेरे पास ये स्क्रीन है ऐसे, है ना, ऐसे ये स्क्रीन है। तो ये वाला जो पोर्शन है ना स्क्रीन पर, इस जगह पर हमें लाइट इल्यूमिनेटेड रीजन दिखाई देगा, ये वाला पोर्शन हमें ब्राइट पोर्शन दिखाई देगा, यहाँ ब्राइटनेस होगी, यहाँ पर लाइट होगी, है ना। ये इल्यूमिनेटेड रीजन, ये वाला इतना हिस्सा, this is a illuminated region, मतलब इस जगह पर लाइट होगी, इल्यूमिनेटेड रीजन ऐसे। तो अभी हम इसमें ऐसे दिखा देते हैं, this is a illuminated region, है ना। और इधर की तरफ लाइट पहुँची नहीं, क्यों नहीं पहुँची कि भाई यहाँ स्क्रीन लगी हुई है, इसमें इतना ही में स्लिट बनाई है हमने, स्लिट मतलब छेद किया है, है ना, ऐसे छेद किया है ऐसे, है ना। तो इस वाले पोर्शन में तो हमें इल्यूमिनेटेड रीजन दिखाई दिया, लेकिन यहाँ से ये वाली लाइट क्या हो गई, ये वाली लाइट इस साइड, इस स्लिट ने ये लाइट यहाँ स्टॉप कर दी, ये आगे नहीं गई, ये भी आगे नहीं गई, ये भी आगे नहीं गई, ये सब स्टॉप हो गई, ऐसी ये वाली स्टॉप हो गई क्योंकि स्लिट आ गई सामने, नॉन ट्रांसपेरेंट है तो आगे नहीं जाएगी। तो क्या होगा, हम क्या सोचते हैं कि अगर लाइट आगे नहीं जाएगी तो क्या होगा, this is a shadow region. तो यहाँ से इसके नीचे ये वाला जो रीजन होगा, this is a shadow region, मतलब यहाँ लाइट नहीं पहुंचेगी, ये डार्क पोर्शन होगा। कौन सा पोर्शन होगा, डार्क, इल्यूमिनेटेड रीजन नहीं होगा, this is a dark region, है। और ऐसे इससे ऊपर वाला जो रीजन होगा इसे भी हम शैडो रीजन कहेंगे, ऐसे शैडो रीजन, ये इल्यूमिनेटेड रीजन। लेकिन ऐसा हुआ कब, ऐसा कब हुआ, तब हुआ जब आपकी जो स्लिट की विड्थ है, ये हमने ऑब्जर्व कब किया, देखो हमने क्या किया, एक स्लिट ली, सिंगल स्लिट, हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं तो एक हमने सिंगल स्लिट ले ली, इससे कैपिटल डी डिस्टेंस पर एक कैपिटल डी लार्ज है, एक स्क्रीन रख ली और इस पर एक पैरेलल लाइट इंसिडेंट करी। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जो स्लिट है उसके जस्ट सामने वाला स्पेस जो है वो इल्यूमिनेटेड रीजन है, मतलब यहाँ लाइट पहुँच रही है, है ना। यहाँ पे हमें ऐसा रीजन दिखाई देगा, ब्राइट चमकीला रीजन दिखाई देगा, है ना। और इसके जो नीचे वाला रीजन है, स्लिट के जस्ट नीचे वाला और ऊपर वाला रीजन, ये वाला जो रीजन दिखेगा, ये वाला, ये हमें डार्क रीजन दिखेगा, डार्क ऐसे। अब मैं डार्क करूँगा तो पेन ही खराब हो जाएगा मेरा, ये डार्क रीजन है भाई, है ना, इंक डालनी पड़ेगी दोबारा से, ऐसे ऐसे ये पूरा डार्क रीजन है, this is a shadow region, dark region. ऐसे ऊपर की तरफ ये डार्क रीजन आएगा, ऐसे पूरा आएगा, पूरा डार्क है ना, बिल्कुल डार्क शैडो रीजन आएगी यहाँ पे, व्हाइट नहीं होगा वो, ठीक है, व्हाइट नहीं होगा, डार्क रीजन। इल्यूमिनेटेड रीजन केवल इतना, दिस is a illuminated region, यहाँ पर लाइट पहुँची होगी और ऊपर शैडो रीजन होगा और नीचे भी शैडो रीजन होगा। लेकिन ऐसा हमने ऑब्जर्व, देखो इसको आप ऐसे बोल तो देते हैं, लेकिन ऑब्जर्व किस कंडीशन में किया, जब डी लार्ज है, कितना लार्ज है भाई? जो डी है, इसकी जो विड्थ, स्लिट की जो विड्थ है वो वेवलेंथ के कंपेयरिंग, जो लाइट की वेवलेंथ है उसकी कंपेयरिंग बड़ी है। तब हमें ऐसा दिखाई दिया भाई, ठीक है। First case, this is observation number 1। और इससे हमने क्या डिसाइड किया? इससे हमें लगा, इस, इस एक्सपेरिमेंट से जो हमें ऑब्जर्व हुआ, हमें लगा कि लाइट का जो पाथ है, path of light, path of light वो कैसा है? स्ट्रेट लाइन है, अपियर हुआ हमें कि स्ट्रेट लाइन होना चाहिए, क्योंकि स्लिट के जस्ट सामने वाला पोर्शन पर ही हमें इल्यूमिनेटेड दिखाई दिया। तो इसका मतलब है कि लाइट कैसे चल रही है, स्ट्रेट पाथ पर चलती हुई दिखाई दे रही है हमें, है ना। ऐसा हमने ऑब्जर्व किया शुरुआत में, ठीक है। ऐसे देखो एक और ऑब्जर्वेशन बताता हूँ मैं, सेकंड ऑब्जर्वेशन, फिर मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है। देखो सेकंड ऑब्जर्वेशन देखते हैं, छोटा छोटा बनाऊँगा, थोड़ा सा छोटा, क्योंकि मैं इसी में एक ही ऑब्जर्वेशन बनाना चाहता हूँ। Second observation, observation number one two, observation number 2 क्या है? इसमें जो ऑब्जर्वेशन है उसमें ये किया गया कि भाई स्लिट ले लो एक, ऐसे सिंगल स्लिट ली ऐसे, this is a single slit, है ना, एक सिंगल स्लिट ले ली ऐसे, ये सिंगल स्लिट है, छोटा, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, है ना। यहाँ पे एक पॉइंट सोर्स रख लिया, एक पॉइंट सोर्स। अब की लाइट जो हम जो है प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट नहीं कर रहे, अब क्या हम स्फेरिकल वेव फ्रंट इंसिडेंट करेंगे इस पे। सर स्फेरिकल करेंगे इसका मतलब क्या है, तो देखो अभी मालूम पड़ता है, ये कैपिटल डी, देखो यहाँ से लाइट अगर चलेगी तो ये स्क्रीन पर पहुँच जाएगी, यानी कि पहुँच जाएगी। यहाँ से अगर ये लाइट चली तो ये भी स्क्रीन पर पहुँच जाएगी, यानी कि पहुँच जाएगी। यहाँ से लाइट चलेगी तो ये भी स्क्रीन पर पहुँच जाएगी, यानी कि पहुँच जाएगी। देखो यहाँ से इस वाले पोर्शन में लाइट पहुंचेगी क्या नहीं पहुंचेगी, तो हमने देखो ये ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम ये ऑब्जर्व कर रहे हैं कि अगर यहाँ एक पॉइंट सोर्स रख दें और ये विड्थ ऑफ स्लिट है डी, और इसी कंडीशन में ऑब्जर्व कर रहे हैं, कंडीशन यही है कि डी लार्ज है और जो लाइट यूज कर रहे हैं उसकी जो वेवलेंथ है वो लैम्डा है और डी लैम्डा से बड़ा है। हम इसी कंडीशन में ऑब्जर्वेशन देख रहे हैं, ये कंडीशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है नहीं, अदरवाइज सब कुछ गलत हो जाएगा। तो देखो हमें, हम ये कहेंगे, हमें क्या दिखाई दिया इस स्क्रीन पर, हमें दिखाई दिया कि ये जो रीजन है ये इल्यूमिनेटेड रीजन है, that means इस वाले रीजन में लाइट पहुँची और इसके नीचे ये वाली लाइट जा रही है तो ये रुक गई है, ये लाइट जा रही है तो ये रुक गई, ये स्टॉप हो गई, ये लाइट स्क्रीन पर नहीं पहुँच पा रही है। तो इस इतना जो रीजन है ये इल्यूमिनेटेड रीजन है, इसके नीचे जो आएगा रीजन, this reason, इसके नीचे वाला ये सारा डार्क रीजन होगा, that means उसे हम बोलते हैं शैडो रीजन।
यहाँ लाइट नहीं पहुंचेगी। और इसके ऊपर जो रीजन होगा this reason ये भी शैडो रीजन होगा और लाइट यहाँ पे भी नहीं पहुंचेगी, लाइट यहाँ पे भी नहीं पहुंचेगी। ये हमने सेकंड ऑब्जर्वेशन देखा और इस ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर ये ऑब्जर्व किया हमने, लेकिन किस कंडीशन में किया कि जो डी है विड्थ ऑफ स्लिट, ये डी लार्ज है, और जो कितना लार्ज है कि जो डी है वो जो वेवलेंथ यूज कर रहे हैं उससे बड़ा है, डी बड़ी है वेवलेंथ ऑफ लाइट से। तब हमने ऐसा ऑब्जर्व किया और ऐसा ऑब्जर्व किया कि हमने एक पॉइंट सोर्स रखा तो हमने ऑब्जर्व किया, देखो ये हमें चलती हुई तो दिखती नहीं है लाइट रेज कि लाइट रेज ऐसे जाएँगी और ऐसे ऐसे होगा, हमें तो केवल क्या दिखेगा स्क्रीन पर, इल्यूमिनेटेड रीजन, कि इतना इल्यूमिनेटेड रीजन है और बाकी का शैडो रीजन है, ऊपर डार्कनेस है, नीचे ऊपर नीचे डार्कनेस है। तो हमने थ्योरी से सोचा कि अगर यहाँ पॉइंट सोर्स रख रहे हैं और देखो कैसा वेव फ्रंट इंसिडेंट किया है इस पे, इस पे spherical wave front, wave front बनाना तो आता है ना, वेव फ्रंट हमेशा कैसे होता है, कैसा होता है, रेज के परपेंडिकुलर होता है। तो ये wave front spherical wave front incident किया है मैंने इसमें, इसमें, है ना। तो ये लाइट ऐसे चल रही है आपकी, देखो ऐसे, है ना। तो यहाँ पर भी हमने ये कहा कि light travel in the straight path, light straight path पर चलती हुई हमें यहाँ पर भी दिखाई दी। This observation number two. अब देखो ऑब्जर्वेशन नंबर थ्री क्या है। Observation number three, three observation की बात करें, ऑब्जर्वेशन नंबर थ्री, जरा ध्यान देना अब ढंग से। ऑब्जर्वेशन ऑफ थ्री, हमने क्या किया, अभी तो स्लिट ली, यहाँ पर भी सिंगल स्लिट ली, यहाँ पर भी सिंगल स्लिट ली। अब एक काम करते हैं, एक ऑब्स्टिकल ले लेते हैं, ऑपिक ऑब्स्टिकल मतलब एक रुकावट, है ना। तो एक रुकावट ले ली हमने, देखो ऐसे, है ना, एक छोटी सी रुकावट ले ली ऐसे। यहाँ एक हमने कोई पाथ रख लिया है, ये ऑब्स्टिकल है, ऑपिक है, मतलब ये ट्रांसपेरेंट नहीं है, लाइट ट्रांसपेरेंट नहीं हो सकती, एक रुकावट रख ली। यहाँ इससे डी दूरी पर एक स्क्रीन रख ली हमने ऐसे, कैपिटल डी दूरी पर, और इस जगह पर एक पॉइंट सोर्स रख लिया। लेकिन इसकी जो विड्थ है, जो चौड़ाई है इस ऑब्स्टिकल की, वो डी है, और वो डी लार्ज है किससे, इसकी वेवलेंथ से। इसी कंडीशन पे ध्यान रखो, इस कंडीशन में मैंने देखा कि भाई की लाइट ये गई तो पहुंचेगी नहीं स्क्रीन पर, ये लाइट गई तो ये भी रुक गई होगी, ऑब्स्टिकल ने रोक ली होगी। अब अपर्चर नहीं है, छेद नहीं है, क्या है, एक ऑब्स्टिकल है, है ना। तो ये आपका यहाँ से ये भी लाइट रुक गई होगी, तो ये वाली लाइट गई होगी तो ये स्क्रीन पर पहुँच गई होगी भाई, ऐसे। ये वाली लाइट गई होगी तो ये लाइट स्क्रीन पर पहुँच गई होगी ऐसे, है ना। तो यहाँ से ये लाइट चलेगी तो ये तो स्क्रीन पर पहुँच ही जाएगी, यहाँ से ऊपर लाइट जाएगी तो वो तो स्क्रीन से पहुँच ही जाएगी आपकी स्क्रीन पर ऐसे। तो देखो ये वाला जो रीजन है, ये वाला रीजन, ये कैसा रीजन होगा, डार्क रीजन या आपका इल्यूमिनेटेड रीजन, ये वाला this reason, इस रीजन को कैसे, कैसा रीजन होगा, शैडो रीजन या illuminated region?
Dark region.
Hmm,
Shadow region.
Shadow region.
Shadow region.
Shadow region रहा होगा। तो ये शैडो रीजन है। ये ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं हम, ऑब्जर्वेशन मतलब एक हमने यहाँ सोर्स लगाया, एक इसके सामने ऑब्स्टिकल रखा, एक स्क्रीन रखी कैपिटल डी दूरी पर, इसकी जो विड्थ है डी, ये जो है डी बड़ी है लैम्डा से। तब हमने ऑब्जर्व किया कि ये स्क्रीन के इस सामने वाले पोर्शन पर, इतने वाले पोर्शन पर शैडो रीजन मतलब डार्क बनता है, डार्क बैंड बनता है, और ऊपर की तरफ ये वाला रीजन कैसा होगा, ये इल्यूमिनेटेड रीजन होगा, इल्यूमिनेटेड रीजन। ऐसे ही इसके नीचे ये वाला, यहाँ पर लाइट पहुँच रही है ना, यहाँ पे देखो लाइट पहुँच जाएगी, ये वाली भी पहुँच जाएगी, ये वाली भी पहुँच जाएगी, तो इसके नीचे ये वाला रीजन कैसा हुआ, इल्यूमिनेटेड रीजन, इल्यूमिनेटेड रीजन। तो इसमें भी हमें ऐसा लग रहा है कि लाइट कैसे पाथ पर ट्रेवल करती है, स्ट्रेट पाथ पर ट्रेवल करती है। तो ये ऑब्जर्वेशन नंबर थ्री है ना, ये समझ में आया, ठीक है। सर इसमें डिफ्रैक्शन कौन सा है, तो डिफ्रैक्शन तो कोई सा नहीं है इसमें से भी, इतनी बात समझ में आई पहले आपको, ठीक है। लेकिन जानते हो उस समय, अब केस ऑब्जर्वेशन नंबर फोर, अब बात कर रहे हैं ऑब्जर्वेशन नंबर फोर, इस पर ध्यान देना अच्छी तरीके से, ऑब्जर्वेशन नंबर फोर। फिर हमने क्या किया कि फिर हमने एक स्लिट बनाई, अगेन एक स्लिट बना रहे हैं, ये, ये मैंने एक अगेन स्लिट बना ली भाई, ये स्लिट बना ली ऐसे, ठीक है। और ये स्लिट बना के मैंने इसकी विड्थ कितनी है, D, D width of slit, और इस पर फिर मैंने पैरेलल लाइट डाली। देखो मैं इस पर फिर पैरेलल लाइट डाल रहा हूं। सर ये तो ऑब्जर्वेशन कर ही लिया, हाँ जरा समझो सर ये वाला ऑब्जर्वेशन तो ये रहा, आप दोबारा से क्यों लिख रहे हो, तो बता कंडीशन बताऊँगा, कंडीशन क्या चेंज हो रही है, कंडीशन चेंज कर देंगे आप, कॉन्सेंट्रेट करो अभी समझ में आ जाएगा क्या क्या कह रहा हूँ मैं आपको। ये मैंने इस पर फिर पैरेलल लाइट डाल दी ऐसे, ये लाइट भी डाली ऐसे, ये लाइट ऐसे, पैरेलल लाइट इंसिडेंट करी, और इस लाइट की जो वेवलेंथ है ना वो लैम्डा है, और इसकी जो विड्थ है ना वो डी है। लेकिन अब कंडीशंस क्या है जानते हो, कंडीशन ये, ये नहीं है अब, अब कंडीशन ये है कि डी लैम्डा के ऑर्डर का है, जो विड्थ ऑफ स्लिट है वो अप्रोक्सीमेट इक्वल है वेवलेंथ ऑफ लाइट के, या फिर अगर ये होता है तो बढ़िया, और इससे भी बढ़िया क्या, डी छोटा है लैम्डा से। देखो यहाँ डी लैम्डा से बड़ा था, डी लार्ज था, यहाँ हम क्या कह रहे हैं कि जो स्लिट की विड्थ है वो लाइट की वेवलेंथ के ऑर्डर की है, ये जो स्लिट की विड्थ है वो लाइट की वेवलेंथ से छोटी है।
उस कंडीशन में तो जानते हो ये कंडीशन में हमने क्या देखा? जानते हो ये जो कंडीशन है ये सेटिस्फाई करना लाइट के लिए बड़ा मुश्किल काम है। उस समय जब हम diffraction of light की डिस्कवरी नहीं हुई थी, उससे पहले लोग बागों को ऐसा लगता था कि ऐसे लाइट चलती है, ऐसा लगता था। सर क्यों? क्योंकि ये कंडीशन प्राप्त करना बहुत ही डेली लाइफ में बहुत ही मुश्किल है, है ना। लेकिन नामुमकिन नहीं, आज के जमाने में नामुमकिन नहीं है। लेकिन उस समय जब टेक्नोलॉजी नहीं थी ज्यादा, जब ये डिस्कवरियाँ चल रही थी उस समय ज्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी, साइंस ने ज्यादा तरक्की नहीं करी थी, उस समय ये वाली कंडीशन बड़ी मुश्किल से ऑब्टेन की गई थी। सर इसमें मुश्किल वाली बात क्या है कि डी लैम्डा के बराबर या डी लैम्डा से छोटा? इसमें मुश्किल वाली बात क्या है कि विड्थ ऑफ स्लिट जो है लैम्डा से छोटा कर लो। मुश्किल वाली बात बताता हूँ, ठीक है, जरा समझो। जानते हो वेवलेंथ ऑफ लाइट कितनी होती है? वेवलेंथ ऑफ लाइट वो कितनी होती है बता सकता है कोई? Wavelength of light
four thousand angstrom से seven thousand five hundred angstrom तक।
4000 एंगस्ट्रॉम से लेके आप 8000 कर लो, 7500 एंगस्ट्रॉम बोलते हैं, 8000 बोल दो ऐसे। अब सबसे बड़ी वेवलेंथ ना ये, तो इसका ऑर्डर देखते हैं, 8000 एंगस्ट्रॉम है। अब जरा समझना इसको, 8000 इंटू टेन की पावर माइनस के 10 metre, that means eight point double triple zero, point लगा लिए यहाँ पे, तो 8 ही हो गया सीधा सीधा, 8 लिख लेता हूँ, 8 इंटू टेन की पावर माइनस के 7 लिख सकते हैं भाई। ये 3 जीरो मैंने प्लस के 3 करके घटा दिया तो माइनस के 7 मीटर है ना। तो इसका जो वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर है, order of wavelength of light वो अप्रोक्सीमेट 10 की पावर माइनस के 7 मीटर है। ये वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर है, that means light की वेवलेंथ है। तुम इसमें लोगे यहाँ 8 आ रहा है, यहाँ चार फोर आ जाएगा, तो फोर इंटू टेन की पावर माइनस के सेवन, और यहाँ एट इंटू टेन की पावर माइनस के सेवन, तो ऑर्डर ये, this is a order है ना। तो इसको ऑर्डर बोल रहे हैं 10 की पावर माइनस के 7 मीटर। तो आपको जो स्लिट चाहिए ना, स्लिट की जो विड्थ होनी चाहिए, विड्थ ऑफ स्लिट डी, ये कितनी चौड़ी होनी चाहिए, लैम्डा के बराबर। That means ये विड्थ ऑफ स्लिट 10 की पावर माइनस के 7 मीटर के ऑर्डर की होगी, या जो विड्थ ऑफ स्लिट है डी वो इससे भी छोटी हो। तो ऐसी विड्थ ऑफ स्लिट बनाना बहुत ही मुश्किल है हमारे लिए। तो सर क्यों, इसमें कौन सी मुश्किल वाली बात है, जरा समझो, मुश्किल वाली बात बताता हूँ। ये कितना छोटा है, 10 की पावर माइनस के 7 मीटर, कितना छोटा है। तो 10 की पावर माइनस के 7 को अगर मैं ऐसे लिख लूँ 10 की पावर माइनस के 3 और 10 की पावर माइनस के 4 मीटर लिख सकता हूँ।
लिख सकता हूँ।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
और अगर देखो आप टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर, इसकी जगह पे लिख सकता हूँ टेन की पावर माइनस के फोर, तो ऐसे कैसे लिख लिया, और टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर इसकी जगह पे लिख सकता हूँ मिलीमीटर, चलेगा? क्योंकि एक मिलीमीटर में टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर होते हैं। हम्म? एक मिलीमीटर में टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर होते हैं, तो आप टेन की पावर माइनस के थ्री मीटर को लिख सकते हो एक मिलीमीटर, तो मैंने इसकी जगह पर लिख दिया तो इतना आ गया मिलीमीटर। तो वेवलेंथ ऑफ लाइट कितने, वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर क्या आ रहा है? वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर आ रहा है टेन की पावर माइनस के फोर मिलीमीटर। आप एक मिलीमीटर जानते हो ना, एक मिलीमीटर कितना बड़ा होता है? एक मिलीमीटर होता है, जब स्केल देखा है ना आपने, एक मिलीमीटर होता है पॉइंट वन सेंटीमीटर के। तो स्केल देखा हो आपने, ये जीरो, ये पॉइंट वन सेंटीमीटर होता है, ये पॉइंट वन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर नहीं, पॉइंट वन सेंटीमीटर। तो पॉइंट वन सेंटीमीटर एक मिलीमीटर होता है। तो साहब ये है एक मिलीमीटर, ये पॉइंट वन सेंटीमीटर, तो ये डिस्टेंस होती है एक मिलीमीटर की, ये वाली इतनी, ये एक मिलीमीटर की डिस्टेंस है, है ना, एक मिलीमीटर। और ये वेवलेंथ कितना है देखना जरा, वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर है पॉइंट जीरो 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 एक मिलीमीटर। ऐसे तो लिखेंगे इसको, देखो टेन पावर माइनस के फोर मिलीमीटर को ऐसे नहीं लिख पाएँगे, point zero zero one millimetre, ठीक है। ये वेवलेंथ ऑफ लाइट का ऑर्डर है भाई। देखो मैंने यही तो करा, टेन की पावर माइनस के सेवन मीटर ऑर्डर आ रहा है, इसको मैंने सॉल्व किया, इसको इतना मिलीमीटर के बराबर है। तो आपको डी क्या करना है, इसकी जो विड्थ रखनी है स्लिट की, वो इतने मिलीमीटर रखनी है, तभी तो बराबर होगी, अप्रोक्सीमेट बराबर। या जो विड्थ है स्लिट की वो वेवलेंथ से भी कम करनी है, इतनी करनी है। तो क्या आप इतनी विड्थ का एक स्लिट बना सकते हो? जानते हो ये कितना छोटा हो गया, इस जो एक मिलीमीटर डिस्टेंस है इसके कितने इक्वल पार्ट करोगे, टेन थाउजेंड इक्वल पार्ट करो। इसमें ये तो कितने का मल्टीप्लाई करूँ जिससे एक मिलीमीटर आ जाए, इसमें कितने का मल्टीप्लाई करूँ जिससे एक मिलीमीटर आ जाए,
Ten thousand.
Ten thousand.
Ten thousand का। तो टेन थाउजेंड मिलीमीटर, एक मिलीमीटर तब आ गया जब इसमें टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई कर दूँ, तो इसका मतलब ये एक मिलीमीटर से कितना छोटा है, ये वाला टेन थाउजेंड टाइम छोटा है। तो ये एक मिलीमीटर डिस्टेंस ये थी और एक मिलीमीटर डिस्टेंस ये है, तो हमें कितनी छोटी स्लिट बनानी है, इतनी छोटी स्लिट बनानी है भाई, इतनी थिक, अ, जो स्लिट की विड्थ होनी चाहिए वो लैम्डा के बराबर होनी चाहिए, that means इसके बराबर होनी चाहिए। और इतनी छोटी बनानी तो इस एक मिलीमीटर के कितने इक्वल पार्ट करने पड़ेंगे मेरे को, कितने करने पड़ेंगे?
Ten thousand ten thousand.
Ten thousand.
Ten thousand.
अगर इस एक मिलीमीटर के टेन थाउजेंड इक्वल पार्ट करूं तो उसका जो पहला एक पार्ट होगा, कोई सा भी एक पार्ट ले लूं, वो होगा point zero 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 one millimetre. तो सोचो इस, इसके टेन थाउजेंड इतनी डिस्टेंस के टेन थाउजेंड इक्वल पार्ट कर देंगे तब जाके इतनी डिस्टेंस आएगी। तो आपको कितनी पतली स्लिट बनानी है जिसकी विड्थ कितनी हो, इतने ऑर्डर की हो या फिर उससे भी छोटी, डी इससे भी छोटा। तो क्या आपके पास ऐसा कोई तरीका है जिससे हम विड्थ स्लिट की विड्थ जो रख रखें, रख सकें वो इतनी छोटी कर पाए? आप जो सेविंग ब्लेड वाला होता है ना, ब्लेड ले लेते हैं, उससे कागज पर अगर आप एक सेविंग ब्लेड जो लेते हैं उस पर अगर कागज पर ऐसे लाइन खींचोगे, ऐसे एक लाइन खींच दिया आपने तो पेपर कट जाएगा, तो एक स्लिट बन जाएगी यहाँ पे। लेकिन उसकी विड्थ भी, ये तो जो ब्लेड होता है उसकी जो थिकनेस है, ब्लेड जो होता है उसकी थिकनेस जो है, आपको क्या लगता है इतने ऑर्डर की होगी या उससे ज्यादा होगी? ब्लेड जो होता है सेविंग ब्लेड, उसकी जो थिकनेस होती है, ब्लेड तो देखा ही होगा आपने सबने, ये वाला ब्लेड, ये इसमें ऐसे ऐसे बने होते हैं, ऐसे ऐसे देखा है ना। तो इसकी जो थिकनेस है, क्या इतने ऑर्डर इतनी उसकी थिकनेस इतनी होती है कैसे ज्यादा होती है?
ज़्यादा होती है। ज़्यादा होती है।
ज्यादा होती है।
और इसकी ऑर्डर का करना है भाई, डी कितना करना है, लैम्डा के ऑर्डर का। या जो ऑब्स्टिकल रखा है, ये वाला ऑब्स्टिकल, ये ऑब्स्टिकल रखा है, इसका साइज कितना होना चाहिए? इसका साइज जो है लैम्डा के ऑर्डर का होना चाहिए। तो ये कंडीशन ऑब्टेन करना उस समय जब ये एक्सपेरिमेंटल चल रहे थे, ऑब्जर्वेशन चल रहे थे, मुश्किल था, क्योंकि उस समय टेक्नोलॉजी ज्यादा विकसित नहीं हुई थी। लेकिन जैसे जैसे साइंस ने तरक्की करी, तो साइंस ने जब तरक्की करी तो ये वाली चीज उन्होंने साइंस ने क्या कर ली, ऑब्टेन कर ली। हम नहीं कर पाएंगे आज, हमारे पास इतनी सुविधाएं नहीं है, हमारे पास अभी भी नहीं है, तो हम अभी भी ये वाली चीजें ऑब्टेन करने में असमर्थ हैं, है ना। अरे आ रहा है, पहली बात समझ में आई जो आपको, लाइट की वेवलेंथ का ऑर्डर बहुत छोटा है, बहुत बड़ा है,
यस सर।
Yes sir.
बहुत छोटा।
बहुत छोटा है। इसीलिए diffraction of light का फेनोमेना उस समय ऑब्जर्व नहीं हुआ, लेकिन जैसे जैसे साइंस ने तरक्की करी, साइंस की टेक्नोलॉजी बढ़ी, तो हमने क्या कर लिया, ऐसी स्लिट बनाने में हम कामयाब हो गए, ऐसा ऑब्स्टिकल हमने ढूंढ निकाला, बना लिया यार, बना लिया, या फिर ऐसा स्लिट बनाने में हम कामयाब हुए जिसकी विड्थ लाइट की वेवलेंथ के बराबर की थी या उससे छोटी थी। जब ऐसा बनाने में कामयाब हुए तब हमने एक अजीब सी चीज देखी, बहुत ही अजीब। तो क्या अजीब देखा भाई, तो जरा देखते हैं। तो क्या अजीब देखा हमने, तो हमने देखा ये ऑब्जर्व हमने क्या किया इस वाले केस में। अब इस वाले केस में कर रहे हैं ये विड्थ है डी, वो लैम्डा के ऑर्डर की है या उससे छोटी है। तब हमने क्या ऑब्जर्व किया वो मैं आपको बता रहा हूं। तो देखो हमने ऑब्जर्व किया कि हमें ऐसा लगा कि भाई पहले ये लाइट ऐसे चल रही थी, ऐसे ये लाइट ऐसे चल रही थी, ये लाइट ऐसे चल रही थी, तो हमें ऐसा लगता था कि पहले कि इतना रीजन जो है ये इल्यूमिनेटेड रीजन है, जैसे कि इसमें बोला है कि विड्थ ऑफ स्लिट है, इसकी जस्ट सामने वाला जो रीजन है वही इल्यूमिनेटेड रीजन है। और ऑब्जर्व भी हमने ऐसा किया था, लेकिन कब ऑब्जर्व किया, जब डी लार्ज था, डी लैम्डा से बड़ा था, तब हमने ऑब्जर्व किया, तो हमें वास्तव में इल्यूमिनेटेड रीजन इतना ही मिला, बाकी का सारा शैडो रीजन मिला। लेकिन इस वाले केस में क्या हुआ कि जो इल्यूमिनेटेड रीजन इंक्रीज हो गया, अब इल्यूमिनेटेड रीजन इतना नहीं रहा भाई, इल्यूमिनेटेड रीजन बढ़ गया, इतना हो गया इल्यूमिनेटेड रीजन ऐसे। देखो इसमें इल्यूमिनेटेड रीजन इतना था, इससे बढ़ के इतना हो गया। ये कैसे हो गया? तो ये क्या हुआ, तो हमने इसमें बताया कि भाई हमने ऑब्जर्व किया कि लाइट जो उसके जो स्लिट है ना, स्लिट, इसका जो क्या है, शार्प एज है स्लिट का, यहां पे ऐसे लाइट शैडो रीजन में बेंड हो गई, ऐसे शैडो रीजन में लाइट बेंड हो गई, देखो ऐसे ये लाइट शैडो रीजन में बेंड हो रही है, सॉरी लाइट शैडो रीजन में ये बेंड हो गई, देखो ऐसे ऐसे भी गई, सीधी भी गई, लेकिन शैडो रीजन में क्या हो रही है यहाँ पे, कहां से शैडो रीजन में बेंड हो रही है बेटा, जो स्लिट का अपर्चर है, शार्प एज है, स्लिट के शार्प एज से लाइट बेंड होके किसमें एंटर कर गई, शैडो रीजन में। भाई इतना इल्यूमिनेटेड रीजन था और बाकी का तो शैडो रीजन था, लेकिन हुआ क्या, जब ये कंडीशन बनी डी लैम्डा के बराबर हुआ, जब डी लार्ज से बड़ा बड़ा था तो, तो यही ऑब्जर्व किया, शैडो रीजन में लाइट एंटर नहीं कर रही, इधर मुड़ नहीं रही, शैडो रीजन में बेंड नहीं हो रही। लेकिन जब डी लैम्डा के बराबर या डी लैम्डा से छोटा हुआ तो आपकी इस स्लिट के अपर्चर से लाइट बेंड करके किधर मुड़ गई, शैडो रीजन में मुड़ गई। इल्यूमिनेटेड रीजन इसका इंक्रीज हो गया और शैडो रीजन में लाइट घुस गई। देखो पहले इल्यूमिनेटेड रीजन इतना था, बाकी का ये शैडो रीजन था, तो लाइट किधर की तरफ बेंड हुई है, शैडो रीजन में फैल गई है। आया देखो लाइट का जो फैलाव है, ये देखो लाइट स्ट्रेट पाथ में नहीं चल रही अब। अब ये देखो हमने कैसा वेव फ्रंट इंसिडेंट किया है, प्लेन वेव फ्रंट, लेकिन प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट किया, लेकिन बाद में कैसा बन गया? स्पेरिकल। और ये स्पेरिकल वेव फ्रंट बढ़ रहा है, देखो इंक्रीज हो रहा है ऐसे, दिस इज इंक्रीमेंट आ रहा है। और पहले आप देखो तो हमने पहले प्लेन वेव फ्रंट डाला है, प्लेन ही ऐसे। सर वेव फ्रंट प्लेन क्यों ना आ रहे हो? क्योंकि वेव फ्रंट हमेशा वेव्स के परपेंडिकुलर होता है। तो देखो ये वेव परपेंडिकुलर है कि नहीं सारी rays, all rays are perpendicular to this, this is a plane wave front, ये प्लेन वेव फ्रंट, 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 ये प्लेन वेव फ्रंट। लेकिन यहाँ क्या हुआ, डाला कैसा? प्लेन, और कैसा हो गया? स्पेरिकल। तो फैलाव बढ़ गया, दिख रहा है फैलाव बढ़ रहा है। किधर की तरफ देखो, पहले लाइट चल रही थी, इस वाले केस में लाइट आई सीधे गई और इतना इल्यूमिनेटेड रीजन। अब यहाँ से लाइट आई और इस किससे, इस, आ, स्लिट के शार्प एज से टकरा के बेंड हुई, किधर की तरफ? शैडो रीजन में बेंड हुई, शैडो रीजन में चली गई। यही है diffraction of light, इसी को बोलते हैं diffraction of light. Diffraction of light किसे कहते हैं? Diffraction of light किसे कहते हैं कि जो स्लिट है उसके शार्प एज से लाइट बेंड होके किधर की तरफ फैल जाए, शैडो रीजन में एंटर कर जाती है, तो उसे लाइट का डिफ्रैक्शन कहते हैं। लेकिन ये ऑब्जर्व कब हुआ, ये डिफ्रैक्शन हुआ कब? जब विड्थ ऑफ स्लिट लाइट की वेवलेंथ के हो या फिर लेस देन हो। तो इस वाली कंडीशन में डी अगर लैम्डा से बड़ा होगा तो लाइट हमें लगेगा स्ट्रेट पाथ पर चलेगी और वो शैडो रीजन में एंटर नहीं करेगी। ये ऑब्जर्वेशन नंबर 4, इसी को हम diffraction of light बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? इसमें लाइट डिफ्रैक्ट हो रही है। Diffraction of light किसे कहते हैं? लाइट का बेंड होना, किससे बेंड होना? शार्प है जैसे, किधर की तरफ बेंड होना, शैडो रीजन में घुस जाना, ये diffraction of light है। जैसे इसमें बात करें तो देखो this is a illuminated region और ये शैडो रीजन, लेकिन ये किस केस में वैलिड है समझ में आया? इसमें तो मैं इसी में कर देता हूं। अब इसमें देखो मैं चेंज कर रहा हूं। अब चेंज क्या करा सर कि अगर डी, इसकी जो विड्थ है डी, वो लैम्डा से छोटी है या डी बराबर है लैम्डा के, इस वाले केस में क्या होगा, जो शार्प एज है वहाँ से लाइट बेंड होके किसमें एंटर कर जाएगी, ये शैडो रीजन था, तो शैडो रीजन में भी देखो घुस गई, एंटर कर गई ऐसे, तो इसका ये फैलाव बढ़ गया ना भाई, शैडो रीजन में एंटर कर गई ऐसे, तो भाई देखो अब ये शैडो रीजन बढ़ गया, तो ये बढ़ गया पाथ इसका, देखो अब इतना हो गया, शैडो रीजन में भी एंटर कर गई लाइट, अब ये शैडो रीजन नहीं रहा, इल्यूमिनेटेड रीजन हो गया, this illuminated reason बढ़ गया इसका, आया कि नहीं, तो ये ऐसे हो गया, देखो ऐसे, समझ में आया बेटा आपको। और स्लिट के शार्प एज से लाइट का बेंड करना किधर की तरफ, शैडो रीजन में एंटर करना, लाइट को बेंड होकर शैडो रीजन में एंटर कर जाना, स्प्रेड होना, फैलना, diffraction of light कहलाता है। इसमें देखो ये लाइट यहाँ, तो ये ऑब्स्टिकल है, तो देखो ये तो इल्यूमिनेटेड रीजन था, ये भी इल्यूमिनेटेड रीजन। हम सोच रहे थे कि लाइट बाई स्ट्रेट पाथ पे चलेगी तो इस जगह पर कोई लाइट पहुंचेगी नहीं, लेकिन हुआ अजीब सा। किस वाले केस में? जब डी लैम्डा से बराबर था या डी लैम्डा से छोटा था। ये डिफ्रैक्शन की कंडीशन है, अगर ये कंडीशन कंप्लीट नहीं होगी तो डिफ्रैक्शन नहीं होगा। अभी इस वाले केस में ये कंडीशन थी कि डी बड़ा था लैम्डा से, तो लाइट सीधे गई, कितना इतना इल्यूमिनेटेड रीजन आया। यहाँ पे लाइट का फैलाव नहीं है, ये शार्प है जिससे लाइट शैडो रीजन में बेंड नहीं हुई है, तो लाइट का डिफ्रैक्शन नहीं हुआ है। लाइट का डिफ्रैक्शन क्या है? जब ये कंडीशन कंप्लीट होगी, स्लिट की जो विड्थ है या फिर ऑब्स्टिकल का जो साइज है वो लैम्डा लाइट की वेवलेंथ के ऑर्डर का है या उससे छोटा है, तो लाइट किधर की तरफ एंटर कर जाएगी? शैडो रीजन में। देखो यहाँ पर पहुँच गई लाइट, यहाँ पर लाइट पहुँच गई, यहाँ पे लाइट पहुँच गई, अब ये शैडो रीजन नहीं रहा, किधर एंटर कर गई? शैडो रीजन में लाइट एंटर कर गई। लाइट शार्प एज से बेंड होके शैडो रीजन में फैलना, लाइट का शैडो रीजन में फैलना क्या कहलाता है? डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहलाता है। लेकिन ऐसा तभी हुआ जब लाइट, ये विड्थ ऑफ स्लिट या ऑब्स्टिकल का साइज इस लाइट के वेवलेंथ के ऑर्डर का हो या उससे छोटा हो। बड़ा होने पर लाइट फैलती नहीं है, शैडो रीजन में नहीं मुड़ती। आया? What is the diffraction of light समझ में आया?
Yes sir.
अब Diffraction of light को
Yes sir.
Yes sir.
समझिए, नोट्स में से पढ़िए, मैंने आपको जो नोट्स भेजे हैं उसमें से पढ़िए, तब समझ में आएगा। अब देखो फाइनल टच देता हूँ। अब ये ऑब्जर्वेशन है, क्या है ये? क्या है
Observation.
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 Observation में मैं करके देख रहा हूँ भाई, मैं स्लिट रख रहा हूँ, स्क्रीन रख रहा हूँ, यहाँ से लाइट डाल रहा हूँ, पैरेलल लाइट डाल रहा हूँ, मैं क्या देखता हूँ, इतना इल्यूमिनेटेड रीजन है, लेकिन ये इस कंडीशन में था। समझ में, समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो आप ध्यान दे रहा, अब मैं पूरा फाइनल टच देता हूँ। एक्चुअल में अभी डिफ्रैक्शन की आधी बात बताई है मैंने, आधी डिफ्रैक्शन का पूरा सेंटेंस नहीं बोला अभी। ठीक है, आगे सुनते हैं। लेकिन डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की डेफिनेशन दे दी, अगर आप अपनी नोट्स में से देखोगे तो डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की डेफिनेशन दे चुके हैं और उसकी कंडीशन भी बता चुके हैं कि लाइट का डिफ्रैक्शन कब होता है और कब नहीं होता, कब होता है और कब नहीं होता, ये मैं बता दिया। अगर डी जो विड्थ ऑफ स्लिट है या ऑब्स्टिकल का जो साइज है वो लाइट की वेवलेंथ जो यूज कर रहे हैं उससे बड़ा है तो लाइट का डिफ्रैक्शन नहीं होगा।
लाइट का क्या, अगर ये कंडीशन किसी में भी रहती है तो किसी का भी diffraction नहीं हुआ, किसी भी वेव का diffraction नहीं हुआ। diffraction होने के लिए डी या तो लैम्डा के ऑर्डर का हो या डी लैम्डा से छोटा हो, तभी कोई भी वेव डिफ्रैक्ट होगी और शैडो रीजन में जहाँ लाइट नहीं पहुंचनी चाहिए थी वहाँ पे भी पहुँच जाएगी। दोबारा से एक बार और देखते हैं, देखो समझते हैं, मतलब समझते हैं। देखो मैंने क्या किया भैया, ये स्लिट है, ये भी स्लिट है, शार्प एज लिया मैंने, नुकीला एज, इस स्लिट का शार्प एज का मतलब समझते हो नुकीला, ये देखो ऐसे नुकीला कर दिया तो भी नहीं। और मैंने कहा कि भाई ये कंडीशन कौन सी है, डी बड़ी है लैम्डा से, इस पे मैंने पैरेलल लाइट डाली तो होगा क्या, तो क्या होगा जी, मैंने पैरेलल लाइट डाल दी तो क्या होगा, अगर डी लैम्डा से बड़ा है तो देखो लाइट ऐसे चलेगी। आ, ये पहले मैंने प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट किया है ऐसे, ये this is a plane wave front ऐसे। अब ये प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट किया तो लाइट ऐसे ऐसे, लेकिन थोड़ा सा लाइट को हम क्या कर देते हैं, ये तो ऐसे जा रही है, ये भी ऐसे जा रही है, ये हल्की, ये वही, चलो इसको भी ऐसे निकाल देते हैं, ये हल्की सी, ये हल्की सी थोड़ी सी मुड़ गई है, किधर की तरफ, शैडो रीजन की तरफ, ये भी हल्की सी हल्की सी शैडो रीजन की तरफ मुड़ गई ही है। हुआ क्या अब, ये तो प्लेन वेव फ्रंट है, तो देखो यहाँ तक तो ये प्लेन रहेगा ऐसे, क्योंकि प्लेन वेव फ्रंट हमेशा रेज के परपेंडिकुलर होता है, लेकिन अगर ये ऊपर की तरफ हल्की सी मुड़ गई तो आप ऐसे करोगे तो ये परपेंडिकुलर है क्या, ये वेव इसके परपेंडिकुलर है
No sir.
No, sir.
नहीं है, तो क्या करना पड़ेगा पता है, यहाँ ये थोड़ा सा राउंड देंगे ऐसे, यहाँ राउंड आएगा थोड़ा सा इधर की तरफ, अब परपेंडिकुलर है
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes, sir.
ऐसे ये थोड़ी सी नीचे मुड़ गई है, हल्की सी नीचे मुड़ी, तो देखो यहाँ तो स्ट्रेट रहेगा ऐसे, परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है, यहाँ हल्का सा मुड़ गया है, है ना, तो ये हल्का सा मुड़ा तो ये इस जगह पे थोड़ा सा राउंड आ जाएगा ऐसे। और स्क्रीन देखोगे तो स्क्रीन पर जो आपका इल्यूमिनेटेड रीजन दिखाई देगा वो दिस, इतना रीजन में आपको इल्यूमिनेशन दिखाई देगा, ये आपको इल्यूमिनेटेड रीजन दिखाई देगा, this is a illuminated region. पट्टी बनेगी हॉरिजॉन्टल, है ना, ऐसे गोल नहीं बनेगा, बस समझाने के लिए कर दिया ऐसा, ठीक है। लेकिन ये इस केस में हुआ, लेकिन जब सेकंड केस में हम गए, थोड़ा सा आप सेकंड केस देखते हैं, सेकंड केस देखते हैं कि हम जो है इस वाले केस में गए, इस वाले केस में गए कि ये जो width of D, this is a D, small D, ये डी है डी, और ये लाइट की वेवलेंथ है, तो ये स्क्रीन है आपकी ऐसे। अगर हमने क्या करा, इस पर फिर मैंने पैरेलल लाइट डाल दी दिस, This is a parallel light, इधर ये शैडो रीजन, इधर भी ये shadow region, this is a illuminated region, है ना। लेकिन अब मैंने क्या करा है, दिस इज लाइट ऐसे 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 ऐसे, अगर डी लैम्डा के अप्रोक्सीमेट इक्वल है, मतलब ऑर्डर, ऑर्डर है, बराबर है, है ना, तो उस वाले केस में क्या हुआ, ये लाइट तो ऐसे चल रही है, ये भी ऐसे चल रही है, लेकिन ये वाली जो लाइट है ना, यहाँ से देखो, ये थोड़ी सी ऐसे नहीं, ये हल्की सी इधर मुड़ेगी, ये हल्की सी इधर मुड़ेगी, और ये हल्की सी ऐसे मुड़ जाएगी, ऐसे ये फैल जाएगी लाइट भाई, ऐसे ये फैल गई है आपकी लाइट, ये ऐसे फैल रही है, और बीच में भी ऐसे लाइट फैल गई आपकी, है ना, यहाँ से लाइट ये ऐसे चले गई, है ना। तो इसमें अब लाइट का स्पेयर हो रहा है तो ये पूरा ऐसे हो जाएगा भाई, ऐसे ना, फैलाव बढ़ रहा है तो लाइट ऐसे चल रही है देखो, तो ये किधर की तरफ इसका इल्यूमिनेटेड रीजन बढ़ गया है, घट गया है, तो बढ़ गया है, जबकि ये डी के जस्ट सामने इल्यूमिनेशन होना चाहिए, लेकिन क्या हुआ, इल्यूमिनेटेड रीजन बढ़ा, इसका मतलब है कि लाइट यहाँ पे जो शार्प एज है वहाँ से लाइट शैडो रीजन की तरफ क्या हो गई है, स्प्रेड हो गई है, फैल गई है इस वाले केस में। लेकिन जब जो है आप डी छोटा कर दोगे लैम्डा से, तो उस वाले केस में डिफ्रैक्शन सबसे बेस्ट होगा, है ना। उस वाले केस में डिफ्रैक्शन क्या होगा कि आपने लाइट तो ऐसे डाली है, अब मैं इसको ऐसे नहीं दिखाऊँगा, अलग तरीके से दिखाऊँगा, ऐसे लाइन वेवफ्रंट डाला, लेकिन होगा क्या कि लाइट बड़े अजीब तरीके से फैलेगी, ऐसे बहुत तेजी से फैलेगी बेटा, ऐसे तेजी से, ऐसे ज्यादा तेजी से फैलेगी लाइट, ऐसे ऐसे देखो बहुत तेजी से लाइट फैली आपकी, ये स्क्रीन रख ली है ना, लाइट यहाँ पे बीच में भी चलेगी ऐसे, तो ये भी ऐसे जा रही है, ये लाइट इधर से चल रही है बीच में से, ये लाइट ऐसे जा रही है। यहाँ फैलाव क्या हो गया है बेटा, यहाँ पे फैलाव बहुत तेजी से बढ़ा है, है ना, शैडो रीजन में लाइट बहुत तेजी से बढ़ी है शैडो रीजन में। देखो ये स्क्रीन और फैलाव यहाँ तक पहुँच गया, देखो ऐसे ऐसे, तो लाइट जो है, और वेव फ्रंट हमेशा, वेव फ्रंट कैसा होता है लाइट रेज के परपेंडिकुलर, तो ये ऐसे रहेगा ऐसे, तो फैलाव एकदम तेजी से बढ़ गया है ना। अब इल्यूमिनेटेड रीजन और बढ़ गया, घट गया है और बढ़ गया है। ऐसा किस केस में होगा, जब डी लेस देन लैम्डा होगा। तो जानते हो यहाँ ऐसा सर कैसे हो गया, तो यही तो diffraction ऑफ लाइट है। जब डी लैम्डा से बड़ा था तो स्लिट के जस्ट सामने इल्यूमिनेशन हुआ, थोड़ा सा उससे बड़ा था हल्का सा, इस वाले केस में।
लेकिन जैसे ही डी लैम्डा के बराबर हुआ तो आपकी लाइट शार्प एज से मुड़कर किधर की तरफ मुड़ी, बाहर की तरफ फैली, शैडो रीजन में फैल गई। इसमें शैडो रीजन में और बढ़ गई, इल्यूमिनेटेड रीजन बढ़ रहा है, शैडो रीजन घट रहा है। इसी को बोल रहे हैं डिफ्रैक्शन। देखो मेरे नोट्स में भी ये मैंने बना के दिखाए हैं, ये तीनों डायग्राम मैंने बना के दिखाए हैं, ठीक है। ये समझ में आया कुछ?
Yes sir.
Yes sir.
What is the diffraction of light clear हुआ? Diffraction of Light क्या है कि जो स्लिट या ऑब्स्टिकल के शार्प एज से लाइट का बेंड होके फैलना, किधर की तरफ?
Yes sir.
शैडो रीजन में फैलना। स्लिट या अपर्चर के, स्लिट अपर्चर या ऑब्स्टिकल के शार्प एज से लाइट का बेंड होके शैडो रीजन में फैलना diffraction of light कहलाता है। लेकिन डिफ्रैक्शन होता किस कंडीशन में? इस कंडीशन में नहीं होता। लाइट का डिफ्रैक्शन क्या, किसी भी चीज का डिफ्रैक्शन, इस साउंड का, फॉर एनी, इस वाले केस में डिफ्रैक्शन नहीं होता, या तो इस वाले केस में होता है। तो this is the condition of diffraction of light, this is the condition of diffraction of light. इसमें सबसे बेस्ट होता है विड्थ ऑफ स्लिट, जितना कम होगी लाइट की वेवलेंथ से, जो भी वेवलेंथ यूज कर रहे हैं उसे कम होगी, तो डिफ्रैक्शन फैलाव जो होगा शैडो रीजन में लाइट का फैलाव है वो ज्यादा होगा, बराबर होगा तो फैलाव होगा और कम होगा इसमें होगा तो फैलाव नहीं होगा। और लाइट का शैडो रीजन में फैलना ही, शार्प एज, शार्प एज से लाइट का बेंड होके शैडो रीजन में फैलना ही डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है। तो कंडीशन समझ ली किस कंडीशन में डिफ्रैक्शन होता है, और उस समय शुरुआत में क्यों नहीं देखा गया, समझ में आया? क्या डेली लाइफ में हम, क्या डेली लाइफ में भी हम लाइट के डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के इस फिनोमेना को ऑब्जर्व कर सकते हैं डेली लाइफ में?
No sir.
नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा अपर्चर, ऐसा स्लिट जिसकी विड्थ लाइट की वेवलेंथ से छोटी हो, ऐसा स्लिट हमें डेली लाइफ में ऑब्जर्व नहीं होगी, हार्डली अवेलेबल होगी, होगी ही नहीं, बनानी पड़ेगी आर्टिफिशियल तरीके से, अवेलेबल नहीं होगा। ऐसा डी कहीं नहीं मिलेगा जिसमें इसका अपर्चर कैसा हो, लाइट की वेवलेंथ से छोटा हो, एक मिलीमीटर से दस हजार गुना छोटा विड्थ हो, और हम देख रहे हैं उस समय कि लाइट फैल रही है भैया शैडो रीजन में, तो हार्डली अवेलेबल है। और ऐसा कोई ऑब्स्टिकल भी नहीं है जो इस वाली कंडीशन को इस, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग हो कि उसकी जो विड्थ है वो लैम्डा से कम या बराबर हो। तो इसीलिए लाइट के डिफ्रैक्शन को हमें ऑब्जर्व ही नहीं कर पा रहे थे शुरुआत में, शुरुआत में ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे थे, और हमें लग रहा था कि लाइट इस अपर्चर से चलेगी क्योंकि इस वाले केस में डी ऐसा कंडीशन थी। ये वाली कंडीशन तो हमने बनाने के लिए डी को ऐसा बनाना पड़ेगा लैम्डा के बराबर, तो हमें ऐसा लग रहा था कि light travel in the straight path.
है ना? ये ऑब्जर्व हो रहा था, ऐसा अपीयर हो रहा था। तो लाइट का डिफ्रैक्शन हमें अपीयर नहीं होता है, मिलता नहीं है, हार्डली अवेलेबल नहीं होता, बड़ी मुश्किल से मिलता है बेटा, ये करना पड़ेगा आपको। लेकिन एक बात बताओ, साउंड का पर डिफ्रैक्शन इजीली होगा या लाइट का डिफ्रैक्शन इजीली होगा?
साउंड का।
क्यों?
उसकी वेवलेंथ बड़ी होती है ना।
हाँ, उसकी वेवलेंथ देखो, डिफ्रैक्शन कब होता है, पहले डिफ्रैक्शन की कंडीशन समझ में आई, इस कंडीशन को फॉलो करे या इस कंडीशन को, तब डिफ्रैक्शन होता है साउंड का। किसी भी वेव का, फॉर एनी वेव, किसी भी चीज का डिफ्रैक्शन होगा वो इस वाली कंडीशन में होगा। तो जैसे अगर हम साउंड की बात करें, साउंड, वेवलेंथ ऑफ साउंड, तो वेवलेंथ ऑफ साउंड वो होता है 15 मिलीमीटर से लेके 15 मीटर तक। देखो लाइट की वेवलेंथ का ऑर्डर क्या था, wavelength of light, wavelength of light वो होता है 4000 एंगस्ट्रॉन्ग से लेके 7500 एंगस्ट्रॉन्ग। तो ऐसा लग रहा है कितना बड़ा है, लेकिन आप इसे एक्चुअल में ले जाओगे तो ये इतने मीटर और ये इतने मीटर ऐसे, और पॉइंटों में ले गए तो, तो बढ़िया अच्छा वाला आ जाएगा, 1 2 3 4 5 मिलीमीटर में ले आओ पहले तो, फोर इंटू टेन की पावर माइनस के four millimetre, seven point five into ten की पावर माइनस के फोर मिलीमीटर। अब इसको पॉइंटों में ले आओ, 1 2 3 4 मिलीमीटर माइनस से लेके 1 2 3 4, तीन ही, तीन ही लगेंगे, 3 और सेवन फाइव मिलीमीटर। इतना वेवलेंथ का स्लिट बनानी पड़ेगी, ये लैम्डा है और ये साउंड की वेवलेंथ है। देखो 15 मिलीमीटर है, 15 फिर भी ये तो भैया कितने में पहुँच गई, point zero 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 four millimetre, यहाँ पर तो कम से कम 15 मिलीमीटर है। समझ में आ रहा है 15 मिलीमीटर कितना हो गया, 1 मिलीमीटर जो होता है वो पॉइंट वन सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो 15 मिलीमीटर किसके बराबर हो गया, पॉइंट वन इंटू वन, पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह मिलीमीटर, एक मिलीमीटर में पॉइंट वन सेंटीमीटर, तो आप 15 मिलीमीटर में कितने, 15 मिलीमीटर, तो 15 इस मिलीमीटर की जगह पर लिख दो पॉइंट वन सेंटीमीटर, तो ये हो गया 1.5 सेंटीमीटर। 1.5 सेंटीमीटर का आपको, अ, क्या बनाना, अ, डिस, स्लिट बनाना टफ है क्या? इतनी डी की स्लिट नहीं बना सकते हो। वैसे तो मैं पेन से बना दूँ, लेके नहीं ऐसे इस पे और एक छेद कर लो, कितना विड्थ हो उसकी, 1.5 सेंटीमीटर, बहुत ही आसान काम है। 1.5 सेंटीमीटर, ये पॉइंट वन, ये point two, point three, point four, point five, point six, point seven, point eight, point nine, एक सेंटीमीटर कितना चाहिए, 1.5, अभी तो एक ही हुआ है।
1.1, 1.2, 1.3, 1.4, ये 1.5। भाई इतनी चौड़ी स्लिट बनानी है, इतनी तो इतनी चौड़ी तो स्लिट बनाई रखी है मैंने यहाँ पे, ये दिस, इस स्लिट की विड्थ 1.5 सेंटीमीटर है दिस, तो आसान से बन जाएगी, है ना, वन पंद्रह मिलीमीटर और पंद्रह मीटर, <laughs> ये तो बहुत ही आसान काम है। हमारा गेट है, गेट देखा गेट जिसमें हम अपने कमरे में एंटर करते हैं, भाई कितना चौड़ा होता है, दो मीटर लंबा, ऐसे दो मीटर चौड़ा होता है और ऐसे पाँच मीटर होता है। उसे भी डी बता रहा हूँ, डी अपर्चर स्लिट की विड्थ, मान लो स्लिट कौन सा, मान लो अपना गेट, कमरे वाला गेट, this is a slit, और उसका विड्थ की डी कितनी हो गई, डी देखें तो ऐसे करके देखें लंबाई में तो जैसे तीन या चार मीटर लंबा ऊंच, ऊंचाई होती है उसकी, और गेट की ये चौड़ाई देखें तो एक या डेढ़ मीटर या दो मीटर होती है के करीब होती है विड्थ। तो इसी ऑर्डर में तो आ रहा है सब, समझ में आ रहा है। और तो इस कंडीशन को फिल फॉल फिल फिल करना, ऐसा स्लिट ढूंढना जिसकी डी, ये तो वेवलेंथ हो गई, डी लैम्डा के बराबर हो या डी लैम्डा से छोटा हो, है ना, डी छोटा हो लैम्डा से, तो लैम्डा तो बड़ा है ना इसका पंद्रह मीटर, और डी हमारा गेट है, तो गेट की जो विड्थ है कोई से भी देख लो, चाहे लंबाई में देख लो चाहे चौड़ाई में देख लो, वो लैम्डा से छोटी ही है। अरे इसके रेंज में आ जाएगा, अंदर में तो आएगा। तो इस वाली कंडीशन को, इस कंडीशन को साउंड वाली कंडीशन में फॉलो करना क्या करना आसान है, टफ है? आसान है। इसीलिए साउंड का डिफ्रेक्शन होना इजी है एज कंपेयर टू किसके, लाइट के, क्योंकि लाइट की इतने ऑर्डर का डी ढूंढना, और वो भी इससे छोटा या बड़ा, इससे छोटा, डी की वैल्यू लैम्डा तो छोटी होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए। ऑप्टिकल एपर्चर बनाना बहुत ही मुश्किल काम है, डेली लाइफ में अवेलेबल नहीं होगा, हार्डली अवेलेबल। जैसे साउंड का डिफ्रेक्शन का मतलब क्या है, देखो जैसे हम वो छुपा छुपी खेलते थे, तो हम बाग में खेल रहे हैं, वहाँ एक बरगद का पेड़ खड़ा है इतना मोटा, ऐसे इधर इत, मोटा बरगद, बरगद का पेड़ तना होता है ना, तना, उसके इतना मोटा बरगद का पेड़ है। एक फ्रेंड हम यहाँ छुपक गए हैं, मतलब दुबक गए हैं पीछे, और एक उस वाली साइड में, जैसे इतना मोटा बरगद का पेड़ है, एक हम इधर खड़े हो गए, वो उधर खड़ा है बरगद के पेड़ के पीछे। हम उससे बात करना चाहते हैं लेकिन हमें वो दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि बरगद का तना इतना मोटा है। जानते हो ये क्या हो गया, ये हो गया ऑब्स्टिकल। बरगद का जो पेड़ का तना है उसकी जो मोटाई है वो दो मीटर के ऑर्डर की है, ऐसे। This is obstacle, है ना, रुकावट। मेरे को, मैं उसे देख नहीं पा रहा हूँ, मैं इधर दुबका हुआ हूँ, वो उधर दुबका हुआ है, मैं उसे देख नहीं पा रहा हूँ, लेकिन मैं उसे आवाज देके पूछ रहा हूँ, भाई शिवम शिवम, तो मैंने आवाज दी तो उसे सुनाई देगी कि नहीं? तो सुनाई देगी। तो सुनाई कैसे देगी? साउंड तो सीधे चल रही है ऐसे, तो बीच में तो बरगद का पेड़ है, तो जानते हो साउंड हमने ऐसे दी, आवाज ऐसे दी, तो ऐसे दी तो जो आपका जो ऑब्स्टिकल है इसका ये जो कॉर्नर है, शार्प कॉर्नर, यहाँ से साउंड डिफ्रैक्ट हो गई ऐसे, शार्प ऐसे हमने आवाज दी, साउंड ऐसे दी, आवाज हमने ऐसे दी, तो साउंड ट्रेवल करी ऐसे, और दिस इज बरगद का पेड़ है, ये इसका क्या होगा, शार्प एज, यहाँ से साउंड ऐसे जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ से ऐसे डिफ्रैक्ट हो गई, तो उसे ये, ये साउंड पेड़ समझ में आ रहा है, यहाँ से ऐसे आवाज दी, ऐसे आवाज दी तो ये डिफ्रैक्ट हो गई ऐसे, तो साउंड ये तो बरगद के पेड़ के पीछे इधर खड़ा हूँ, वो उधर खड़ा है, तो साउंड सुनाई देगी कि नहीं देगी? देगी। तो बेटा बीच में तो पेड़ है, बरगद का पेड़, तो साउंड डिफ्रैक्ट होके तो गई होगी ऐसे मुड़ के। ये तो यहाँ से टॉर्च जलाता, लाइट टॉर्च जलाता यहाँ से, तो क्या रोशनी दूसरे वाले व्यक्ति पे पहुँच जाएगी? ब्राइटनेस पहुंचेगी वहाँ पे? क्या मैं ऐसे जला दूँ तो क्या लाइट ऐसे जाएगी, ऐसे जाके नहीं ऐसे मुड़ के उसे पड़ेगी क्या? नहीं मुड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी सर? मुड़ी क्यों नहीं? डिफ्रैक्ट क्यों नहीं? शैडो रीजन में वो लाइट क्यों नहीं पहुँच रही? अरे समझ में आया कुछ? ये बरगद का पेड़ इतना मोटा, ये बरगद का पेड़ भाई, ऐसे बरगद का पेड़, मैं यहाँ खड़ा हो गया इसके पीछे, मैं यहाँ खड़ा हूँ, एक व्यक्ति यहाँ खड़ा है, मुझे को वो दिखाई दे रहा है क्या? बिल्कुल नहीं दिख रहा। अगर लेकिन मैं आवाज दूँ तो इसे सुनाई देगा क्या नहीं? तो देगा। लाइट ऐसे जाएगी, इसके तने से टकराएगी और ऐसे मुड़ के इधर पहुँच जाएगी। तो ये डिफ्रेक्शन ही तो है, क्योंकि साउंड यहाँ पर पहुँच गई, उसे सुनाई दी, तो डिफ्रेक्शन हो गया साउंड का। क्या अगर मैं यहाँ से टॉर्च जला दूँ, लाइट भेजूं, लाइट ऐसे ऐसे लाइट भेजूं ऐसे, तो लाइट ऐसे चली जाएगी और ऐसे मुड़ जाएगी, उसके चेहरे पे पड़ेगी, सामने बरगद का पेड़ का ये तना ऐसे, और मैंने यहाँ टॉर्च जलाई, वो पीछे खड़ा उसके, मेरे को दिख नहीं रहा बिल्कुल भी, मैंने यहाँ से टॉर्च जलाई, ऐसे छोड़ो, मैंने ऐसे, ऐसे टॉर्च जला दी, तो क्या वो लाइट ऐसे जाएगी रोशनी और ऐसे मुड़ जाएगी, शैडो रीजन में घुसेगी, वो शैडो रीजन नहीं तो है पीछे वाला, तो शैडो रीजन में एंटर करेगी लाइट? नहीं करेगी। क्यों नहीं करी सर? क्योंकि लैम्डा जो है वो बहुत छोटा है डी से, डी बहुत बड़ा है, बरगद के पेड़ का जो अब ऑब्स्टिकल है उसका जो विड्थ है वो बहुत ज्यादा है लैम्डा से। लेकिन साउंड कैसे पहुँच गई? क्योंकि उस वाले केस में लैम्डा डी के ऑर्डर का या लैम्डा छोटा डी छोटा लैम्डा से, देखो 15 मीटर तक है, इसलिए साउंड का डिफ्रैक्शन हो गया। किसका नहीं हो पाया? लाइट का नहीं हो पाया। ये पेज नंबर 2 पे लिख रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेज नंबर 2 पे पढ़िए आप क्या लिख रहा है, तब तक इसे मिटालता हूँ। डिफ्रैक्शन समझ में आया हो, अब मैं समझता हूँ डिफ्रैक्शन किसे कह रहे हैं हम।
जहाँ लाइट नहीं पहुंचनी चाहिए वहाँ पर भी पहुँच जाए, उसी को बोल रहे हैं diffraction of light. Sound, diffraction of sound, sound का डिफ्रेक्शन नहीं पढ़ना, लेकिन diffraction of sound easily हो जाएगा एज कंपेयर टू लाइट के, क्योंकि ऐसे अपर्चर या ऑब्स्टिकल जिनका विड्थ साउंड की वेवलेंथ के ऑर्डर के हो बहुत सारे हैं, बहुत सारे अवेलेबल हैं, लेकिन ऐसे स्लिट की विड्थ या अपर्चर जिनकी विड्थ लाइट की वेवलेंथ के ऑर्डर की हो या उससे छोटी हो, ऐसे बहुत ही हार्डली, हार्डली अवेलेबल हैं, होते ही नहीं है, बनाने पड़ते हैं आर्टिफिशियल तरीके से। ठीक है, अरेंजमेंट करना पड़ता है। यहाँ तक समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
Yes sir.
और आपने आपने पढ़ा ना diffraction of light का ये वाला point, second point page number 2 पे जो लिख रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, साउंड के और लाइट वाला। चलो अब जरा सुनते हैं। हकीकत जानते हो, अभी जो मैंने diffraction of light पढ़ाया है वो इनकम्प्लीट है। एक्चुअल में अभी मैंने पूरी बात नहीं बोली diffraction of light की। सर पूरी बात नहीं बोली? हाँ, diffraction of light की एक्चुअल में पूरी बात नहीं बोली। अब देखो, अब पूरी बात बोलता हूँ, कॉन्सेंट्रेट करना। एक और ऑब्जर्वेशन पढ़ रहे हैं हम, ऑब्जर्वेशन। अभी हमने केवल डिफ्रेक्शन को समझा है कि डिफ्रेक्शन क्या है। अब हम एक और ऑब्जर्वेशन पढ़ रहे हैं, कॉन्सेंट्रेट करना, एक लास्ट ऑब्जर्वेशन। अब पूरी बात बोलूँगा। सर बोलो, पूरी बात कितनी देर में बोलोगे? ठीक है, बोलते हैं बेटा। देखो ये एक हम सिंगल स्लिट ले रहे हैं, ये इसकी ये विड्थ है। हम्म? अब हमने कह दिया कि भाई हम किस केस में पढ़ रहे हैं, this is a width of slit D lambda के ऑर्डर की है या डी लैम्डा से छोटा है, तो इसमें लाइट का डिफ्रेक्शन होता है क्या नहीं होता है? होता है। तो इसी कंडीशन में मैं बार बार ये कंडीशन रिपीट नहीं करूँगा, जो कुछ भी पढ़ाऊँगा इस डिफ्रेक्शन में इस कंडीशन में ही पढ़ाऊँगा। जब तक ये कंडीशन वैलिड नहीं होगी तब तक लाइट का डिफ्रेक्शन नहीं होगा भाई, लाइट का क्या किसी भी वेव का नहीं होगा। तो इस कंडीशन को मैं बार बार रिपीट नहीं करूँगा कि width of slit equal to है वेवलेंथ के, light of width of slit lambda से छोटी है, ये रिपीट नहीं करूँगा बेटा। लेकिन जो कुछ भी पढ़ रहे हैं डिफ्रेक्शन में, इस कंडीशन को फुलफिल करने के बाद बढ़ रहे हैं, मतलब इस कंप्लीट सेंटेंस को कंप्लीट कर रखा है हमने। ठीक है सर, तो चलो आगे बढ़ते हैं भैया कि ये डी है, ठीक है, और ये क्या है आपका, ये स्क्रीन है, और ये कैपिटल डी है, एक मीटर की दूरी पर है, काफी दूरी पर है ये, और ये स्क्रीन एक ऐसे है, ऐसे एक स्क्रीन है ऐसे। ठीक है सर, अब एक बात बताओ, इस पर हमने लाइट डाली ऐसे, एक लाइट डाल दी। कैसा लाइट डाली है? पैरेलल लाइट। सिर्फ स्लिट एक ही है ना, स्लिट एक ऐसे, इसमें लाइट डाल दी। तो कैसा वेव फ्रंट इंसिडेंट किया है बेटा मैंने? प्लेन वेव फ्रंट। तो चलो देखो, इस प्लेन वेव फ्रंट इंसिडेंट किया है तो यहाँ ये वाला पार्टिकल है ना, ये वाला पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल, ये किसके पार्टिकल है? मीडियम के। ये मीडियम के पार्टिकल। हाइगन वेव थ्योरी आती है, हाइगन वेव थ्योरी आती है तो ये किसके पार्टिकल है भाई? स्लिट है ना भाई, दिस इज अ मीडियम के पार्टिकल। ये वाले जो मैं बना रहा हूँ ये मीडियम के पार्टिकल, ये देखो ये, ये सारे के हैं, ये वाले, ये वाले, ये क्या है? मीडियम के पार्टिकल। और वेव इस पर लाइट ऐसे डाली, ये क्या कह सकता हूँ? This is a wave front. तो याद है हाइगन प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, हाइगन प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग वेव फ्रंट पर लाई करने वाला एवरी मीडियम का पार्टिकल, वेव फ्रंट पर लाई करने वाला एवरी मीडियम का particle wave is a new source of disturbance, new source of light. जानते हैं स्लिट में, स्लिट तो एक ही है, क्या यहाँ कोई लाइट सोर्स रख रहे हैं क्या? नहीं, लेकिन यहाँ पर ये सारे मीडियम के particle according to Huygens principle जो स्लिट विड्थ में लाई कर रहे हैं, कितने पार्टिकल होंगे? नंबर ऑफ पार्टिकल कितने होंगे? बहुत ज्यादा या थोड़े से ही रहेंगे? हम्म,
थोड़े से ही रहेंगे।
बहुत सारे।
बहुत लार्ज, इन्फिनिटी लार्ज।
बहुत ज्यादा।
पार्टिकल का साइज कोई छोटा बहुत, एयर के पार्टिकल है इसका साइज बहुत बड़ा होता है क्या? दिखते हैं तुम्हें? अरे पार्टिकल जो होते हैं मीडियम के वो भी तो बहुत छोटे छोटे होते हैं, जो दिखते नहीं है भाई, है ना। तो ये जो मीडियम के पार्टिकल हैं इसमें इन्फिनिटी लार्ज बहुत सारे मीडियम के पार्टिकल होंगे। किसमें, कहाँ? देखो इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ, जूम करके। ये स्लिट हो गई, ये स्लिट हो गई, और ये विड्थ हो गई स्लिट की डी। सर इतनी कहाँ होती है सर? अभी तो आप कह रहे थे डी लैम्डा से बराबर होना चाहिए, लैम्डा बहुत छोटा होता है। अरे वो कंडीशन है डी लैम्डा के ऑर्डर का या डी लैम्डा से छोटा है, तो डी बहुत ही छोटा है मानता हूँ, फिर भी यहाँ से लाइट आ रही होगी तो एक मीडियम का पार्टिकल, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां, ये बहुत सारे मीडियम के पार्टिकल्स हैं। और जब लाइट यहाँ पे पहुंचेगी तो ये सारे पार्टिकल एक साथ क्या करना स्टार्ट करेंगे? वाइब्रेट। क्या करना शुरू करेंगे? वाइब्रेट करना शुरू करेंगे। और किसकी तरह से काम करेंगे? एक न्यू सोर्स की तरह से काम करेंगे और इमिट करेंगे क्या?
इमिट क्या करेंगे भाई? क्या इमिट करेंगे?
Secondary wavelets.
Secondary wavelength.
Secondary wavelet. According to Huygens principle, ये लाई करने वाले सारे मीडियम के particle wave is a new source of disturbance of light and uh, emit the new wave in all direction is called secondary wavelet, है ना? तो देखो ये भी एक सोर्स है, मीडियम का पार्टिकल है बट कोई सोर्स वोर्स नहीं है यहाँ पे, लेकिन बिहेव करेगा एक सोर्स ऑफ लाइट की तरह से। तो देखो ये वाला पार्टिकल ऑल डायरेक्शन में सेकेंडरी वेवलेट निकालेगा, दिस दिस, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, तो ऐसे निकाला, देखो ऐसे ऐसे ऐसे, तभी तो लाइट फैल गई, देखो शैडो रीजन में पहुँच गई ऊपर लाइट। एक्चुअल में कहानी ये है कि सारी लाइट फैल रही क्यों है, उसकी वजह ये है। ऐसे ये वाला पार्टिकल ये ऑल डायरेक्शन में वेवलेट निकालेगा अकॉर्डिंग टू हाइगन प्रिंसिपल, ऐसे। तो देखो ये लाइट फैल रही है ऐसे ऐसे सारे करेंगे। देखो ये भी करेगा ऐसे, अब ये पार्टिकल ऐसे ऑल डायरेक्शन में, ऑल डायरेक्शन में, ऑल डायरेक्शन में ये वेव निकल रही है ऐसे ऐसे ऐसे, आ रहा है। तो सब करेंगे, क्या करेंगे? अब देखो मैं बनाने की जगह नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर ये वाला भी करेगा, ये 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 भी करेगा, सब करेंगे, सब जितने भी पार्टिकल्स हैं सब एक नए सोर्स की तरह से काम कर रहे हैं। तो है तो एक सिंगल स्लिट, सिंगल स्लिट है, लेकिन इसमें लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स बीच में लाई कर रहे हैं और every particle according to Huygens principle एक नए सोर्स की तरह से काम कर रहा है। सर फिर, फिर क्या होगा कि भैया अगर नए सोर्स के बाद तरह से काम करेगा तो आपको इंटरफेरेंस याद है, ये सारे वेव फ्रंट आपस में क्या करेंगे, सारे वेव फ्रंट क्या करेंगे भाई, आपस में सुपरइम्पोज करेंगे, सुपरइम्पोज करेंगे।
Intercept.
दिख रहा है ये ऐसे निकालते चला जा रहा है ऐसे, और ये ऐसे निकाल रहा है, सब निकाल लें तो सारे आपस में क्या करेंगे, एक खिचड़ी सी पक जाएगी, पक जाएगी, दिख रहा है। सब क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे, सुपरइम्पोज करेंगे। कौन? वेव फ्रंट, वेव्स सुपरइम्पोज नहीं करेंगी। और जब दो वेव का सुपरइम्पोजिशन होता है तो क्या होता है भाई, इंटरफेरेंस। तो डिफ्रैक्शन में भी इंटरफेरेंस होता है, हाँ, लेकिन जानते हो इंटरफेरेंस में और डिफ्रैक्शन में कहानी क्या है? इंटरफेरेंस में दो स्लिट से वेवलेट निकलती थी, इसमें स्लिट एक ही है। इंटरफेरेंस जब करते थे उसमें दो स्लिट से निकलती थी, एक स्लिट एस वन, एक एस टू, एक यहाँ से निकल रही थी और एक यहाँ से निकल रही थी। तो इसमें दो ही सोर्स थे, एक सोर्स ये और एक सोर्स ये रहे, और इससे वेव फ्रंट निकल रहे थे ऐसे, दिस दिस, और इसका ये वेव फ्रंट, इसका ये वेव फ्रंट इस पर क्या कर रहा है, ये निकल रहा है, ये सुपरइम्पोज कर रहा है, ये इसका निकला, ये इसका निकला, ये सुपरइम्पोज करके देखो, ये सुपरइम्पोज करे हैं यहाँ पे, ओवरलैप किए हैं ऐसे लास्ट तक सुपरइम्पोजिशन। इंटरफेरेंस याद है ना आपको?
तो इसमें केवल दो सोर्सेस थे, लेकिन इसमें कितने सोर्सेस हैं? इसमें दो स्लिट थी एस वन एस टू और दो सोर्स की तरह से काम कर रही थी। लेकिन इसमें तो एक ही स्लिट है, लेकिन इसमें कितने क्या है? लार्ज नंबर ऑफ़ अल्फ़ा क्या है? पार्टिकल्स हैं जो किसका काम कर रही हैं? एक नए सोर्स की। और सभी क्या निकाल रही हैं? सेकेंडरी वेवलेट कुछ समझ में आया?
Yes sir.
Yes
और
Yes sir.
sir.
Superimposition हो रहा है। और सुपरपोजिशन होता है तो क्या होगी? सम पॉइंट पे intensity maximum some other point पे इंटेंसिटी minimum
Minimum
Minimum.
लेकिन पढ़ क्या रहे हैं आप? डिफ्रेक्शन या इंटरफेरेंस
Diffraction.
diffraction.
ये Diffraction है।
Diffraction.
ये Single slit में से निकलना है, सब कुछ सिंगल स्लिट में हो रहा है।
Correct.
तो होगा क्या पता है? इसके सेंटर वाले पॉइंट पर सेंट्रल मैक्सिमा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ये देखो सेंट्रल जो इसकी विड्थ है ना, ये वाली विड्थ ऐसे ही। ये देखो, ये विड्थ है, इसके सामने से देखो लाइट फैलेगी तो ये इतना इतना बड़ा सेंट्रल मैक्सिमा बनेगा यहाँ पे। ये सेंट्रल मैक्सिमा बन गया, ये पूरा ब्राइट बैंड बनेगा इल्यूमिनेटेड रीजन फिर क्या हुआ पता है? फिर उसके बाद यहाँ पे एक डार्क बैंड बनेगा, डार्क। ये बन गया, फ़र्स्ट डार्क बोलेंगे। इसके बाद इधर क्या होगा? इधर भी फ़र्स्ट डार्क बनेगा, बीच में सेंटर बना, ये फ़र्स्ट डार्क बन गया। फिर उसके क्या बाद क्या होगा? फिर उसके बाद जो होगा वो ये होगा कि देखो इसकी विड्थ कितनी है सेंट्रल मैक्सिमा की, ये सेंट्रल मैक्सिमा है, इसकी विड्थ कितनी है? Width, this is a width of central maxima. मान लो ये टू एक्स विड्थ है। इसके बाद ब्राइट बनेगा, डार्क बन गया, इसके बाद ब्राइट, लेकिन उस ब्राइट की विड्थ होगी ना, वो इसकी जस्ट आधी होगी, ब्राइट की विड्थ आधी हो जाएगी, एक्स रह जाएगी। ये फ़र्स्ट ब्राइट। फिर उसके बाद सेकंड डार्क बनेगा, second dark, this is a second dark, ये सेकंड डार्क बन गया। फिर उसके बाद सेकंड ब्राइट, लेकिन उसकी विड्थ फ़र्स्ट ब्राइट की विड्थ के बराबर ही होगी, ये विड्थ भी एक्स ही रहेगी, ये सेकंड ब्राइट है ना, अरे विड्थ बराबर रहेगी। सेंट्रल मैक्सिमा की width, first maxima second maxima, इनकी विड्थ तो बराबर होती है, first maxima, first bright fringe, second bright fringe, इनकी विड्थ तो बराबर, थर्ड ब्राइट फ्रिंज उसकी भी विड्थ बराबर, यहाँ डार्क ही बनेगा, ये थर्ड डार्क बनना शुरू हो गया, थर्ड डार्क, फिर ऊपर ब्राइट बनेगा अगेन, ऐसे नीचे होगा। लेकिन देखो विड्थ पे ध्यान दो, यहाँ जो सेंट्रल मैक्सिमा की जो विड्थ होगी ना वो सबसे बड़ी होगी, first bright fringe second bright fringe के विड्थ की डबल, एग्जैक्टली डबल। और फ़र्स्ट और सेकंड और थर्ड जितनी भी ब्राइट होंगी उनकी जो विड्थ होगी ब्राइट बैंड की वो बराबर होंगी। बस यही डिफरेंस है, कोई और कुछ भी है, और भी है। इसकी इंटेंसिटी लार्ज होगी, इसकी इंटेंसिटी इससे, इस वाली से वीक हो जाएगी। इस ब्राइट की इंटेंसिटी इतनी नहीं होगी जितनी यहाँ है, वीक इंटेंसिटी। ऊपर की तरफ चलेंगे तो जो ब्राइट बैंड है ना, यहाँ पे ब्राइट बैंड है, इसकी इंटेंसिटी और भी वीक हो जाएगी, वीक। तो ऊपर की तरफ चलने पर इंटेंसिटी ऑफ लाइट ब्राइट, जो ब्राइट बैंड बन रहे हैं, देखो यहाँ तो इंटेंसिटी जीरो ही हो गई, यहाँ इंटेंसिटी जीरो हो गई, यहाँ इंटेंसिटी जीरो हो गई, तो यहाँ की बात नहीं कर रहे हैं, जहाँ ब्राइट बैंड बन रहे हैं, ब्राइट बैंड एक यहाँ बनना है, एक ब्राइट बैंड यहाँ बनना है, यहाँ सेंट्रल ब्राइट बनना है, तो सेंट्रल ब्राइट बैंड की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा, फर्स्ट ब्राइट बैंड की इंटेंसिटी उससे कम, सेकंड ब्राइट की इंटेंसिटी उससे भी कम, थर्ड ब्राइट बैंड की इंटेंसिटी और कम, तो ब्राइटनेस घटेगी। तो जानते हो एक्चुअल में ये ये ऑब्टेन होता है हमें, ये है पूरा diffraction of light. अभी इसको एक्सप्लेन भी करेंगे सर, ऐसे कैसे ब्राइट बन गया सेंट्रल ब्राइट, इसकी इंटेंसिटी सबसे ज्यादा क्यों है, यहाँ पर सर फर्स्ट ब्राइट बना उसकी इंटेंसिटी कम क्यों हो गई, सेकंड की और कम क्यों हो गई, सर एक्सप्लेन कर सकते हैं, सर कर सकते हैं, सर इसकी विड्थ, इसकी विड्थ से डबल क्यों है, तो ये भी कर सकते हैं। इन सबको मैथमेटिकली समझाएँगे। अभी तो मैं बता रहा हूँ कि हमने ऑब्जर्व क्या किया, अभी मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ कि हमने ऑब्जर्व क्या किया, ये बता रहा हूँ आपको। तो हमने ऑब्जर्व ये किया कि स्क्रीन पर जब हमने लाइट जलाई तो यहाँ पे जानते हो एवरी पार्टिकल से वेवलेट निकलती हैं ऑल डायरेक्शन में, सेकेंडरी वेवलेट, और वो सुपरइम्पोज करती हैं, उनके सुपरइम्पोजिशन करने से इंटरफेरेंस हो रहा है एक तरह का, उनके सुपरइम्पोज होने से सेंट्रल पर बनता है सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, और उसके दोनों तरफ बनती है डार्क फ्रिंज। फिर उसके बाद फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज बनती है, लेकिन यहाँ पे इसकी विड्थ सेंट्रल ब्राइट की विड्थ से यहाँ पे इसकी विड्थ कैसी है, कम हो गई है, आधी रह गई, सेंट्रल की डबल है, इसकी आधी विड्थ, बाकी सारे ब्राइट की विड्थ सेम रहेगी, लेकिन इसकी इंटेंसिटी सेंट्रल ब्राइट की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। उसके बाद फर्स्ट ब्राइट बनेगा उसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी, सेकंड ब्राइट बनेगा उसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी, थर्ड ब्राइट बनेगा उसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी। जबकि इंटरफेरेंस में क्या था याद है आपको, इंटरफेरेंस में central bright, first bright, interference की बात कर रहा हूँ, इंटरफेरेंस में, इंटरफेरेंस में central bright, interference of light में central bright, first bright, second bright, third bright, fourth bright, fifth bright, इन सब की इंटेंसिटी सेम थी, किसी की भी ज्यादा कम नहीं थी। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट के इस वाले केस में सबकी ब्राइटनेस, चाहे सेंट्रल ब्राइट हो, चाहे फर्स्ट ब्राइट हो, चाहे सेकंड ब्राइट हो, चाहे थर्ड ब्राइट हो, सबकी इंटेंसिटी सेम थी। एक पॉइंट, एक डिफरेंस, एक डिफरेंस इंटरफेरेंस और diffraction में। दूसरा डिफरेंस, उसमें जो ऑल्टरनेट क्रम से जो ब्राइट डार्क बैंड बन रहे थे उन सब की विड्थ बराबर थी। सेंट्रल ब्राइट की विड्थ, फर्स्ट ब्राइट की विड्थ, सेकंड ब्राइट की विड्थ, थर्ड ब्राइट की विड्थ, और यहाँ तक फर्स्ट डार्क की विड्थ, सेकंड डार्क की विड्थ, थर्ड डार्क की विड्थ सब बराबर थे। ब्राइट और डार्क बैंड की विड्थ बराबर थी, इक्वल विड्थ के बैंड बनते थे, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ सेंट्रल ब्राइट की विड्थ ज्यादा है फर्स्ट ब्राइट की और सेकंड ब्राइट की विड्थ से। फर्स्ट और सेकंड ब्राइट की विड्थ बराबर है, थर्ड ब्राइट की विड्थ भी बराबर है, फोर्थ ब्राइट की भी विड्थ बराबर है, लेकिन सेंट्रल ब्राइट की विड्थ उस विड्थ का डबल है। सर प्रूव कर सकते हो डबल है सेंट्रल ब्राइट की, मैंने कर देंगे यार। ये भी प्रूव कर दोगे सर कि इंटेंसिटी यहाँ लार्ज होगी, यहाँ कम कम होगी और कम हो जाएगी, नहीं कर देंगे यार, करेंगे प्रूफ, है ना। अब जरा थोड़ा सा देखो, इसको फील करना चाहें तो एक ग्राफ से फील कर सकते हैं हम, है ना। ये हमने ऑब्जर्व कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं अभी, तो ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं भाई। एक्चुअल में पूरी बात ये हो रही है, पूरी बात एक्चुअल में ये वाली बात है, this is a diffraction of light. देखो इतनी छोटी सी विड्थ है तो यहीं पे मैक्सिमा होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर भी मैक्सिमा है, यहाँ पर भी मैक्सिमा, यहाँ पे लाइट पहुँच रही है, लेकिन बीच में डार्क ही बनने, बड़ी अजीब सी बात है, कुछ अजीब सी कहानी हो रही है। और जब इसे बोलते हैं डिफ्रैक्शन पैटर्न, इसको क्या बोलेंगे diffraction पैटर्न, और उसको क्या बोलते थे इंटरफेरेंस पैटर्न, है ना। यहाँ पे भी ऑल्टरनेट ब्राइट डार्क बैंड बन रहे हैं, ऑल्टरनेट डार्क ब्राइट सेंट्रल पे बनता है, सेंट्रल मैक्सिमा बोलते हैं, सेंट्रल मैक्सिमा, इंटेंसिटी मैक्सिमा हुई ना, इसलिए मैक्सिमा। सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज नहीं बोलते, सेंट्रल मैक्सिमा। फिर first maxima, first secondary maxima, second secondary maxima, लेकिन इनकी इंटेंसिटी घटती है। देखो ऐसे, इसको ऐसे समझ सकते हैं। अब ये आपको बनवाऊँगा लेकिन अभी रफली बना देता हूँ। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, इसका आपने ग्राफ पढ़ा था इस वाले केस में I one I to बराबर, that is A one और ए टू बराबर, तो इसका ग्राफ ऐसे बनता था, कैसे इंक्रीज, मान लो यहाँ पे 4 टाइम्स ऑफ I one maximum ऐसे, तो ये सेंट्रल ब्राइट होता था, फिर ये फर्स्ट डार्क, फिर ये फर्स्ट ब्राइट, फिर ये सेकंड डार्क, that means यहाँ पर फेज डिफरेंस 0, यहाँ पाई, यहाँ 2 पाई, यहाँ 3 पाई, ऐसे ऐसे इधर की तरफ फर्स्ट डार्क, फिर उसके बाद, अ, फर्स्ट ब्राइट, उसके बाद सेकंड डार्क, फिर सेकंड ब्राइट, ऐसे। That means यहाँ pi, phase difference pi, this is a phase difference pi, ये 2 पाई, ये 3 पाई और ये 4 पाई। तो यहाँ पे ग्राफ ऐसे ना आता, देखो सेंट्रल ब्राइट जब बनता था उसकी इंटेंसिटी होती थी 4 I one maximum, और जैसे ही डार्क बनता था उसकी इंटेंसिटी 0 हो जाती थी। यहाँ इंटेंसिटी 0 हो गई, this is intensity 0, intensity ऐसे इंक्रीज हो रही है ऊपर की तरफ, तो फर्स्ट डार्क पे इंटेंसिटी 0, लेकिन फर्स्ट ब्राइट पे जब पहुँचते थे तो फिर उसकी इंटेंसिटी सेंटर ब्राइट की इंटेंसिटी के बराबर ही हो जाती थी। ये देखो ऐसे, देखो सेंट्रल ब्राइट की इंटेंसिटी देखो तो सेंट्रल ब्राइट की intensity this four I one, first bright की इंटेंसिटी देखो तो four I one, second first dark की देखो इंटेंसिटी जीरो, फर्स्ट डार्क की इंटेंसिटी जीरो। इधर की तरफ देखेंगे तो इसकी फर्स्ट ब्राइट की इंटेंसिटी फोर आई वन, फिर जीरो, ऐसे। तो सभी की ब्राइटनेस कैसी है, इधर देखो ब्राइटनेस कैसी है, सेम है, ऐसे यार मेरा है, है, ऐसे है ना। तो देखो सेंट्रल ब्राइट की intensity four I one, first bright की intensity four I one, second bright की इंटेंसिटी फोर आई वन, इधर की तरफ देखो फर्स्ट ब्राइट की इंटेंसिटी फोर आई वन, यहाँ पे सेकंड ब्राइट बनेगा उसकी intensity four I one. Intensity minimum देखो डार्क की जीरो, डार्क की जीरो, डार्क की जीरो, डार्क की जीरो। तो जितने भी ब्राइट बैंड वाले सबकी इंटेंसिटी सेम। और दूसरी बात, कोई सा भी ब्राइट बैंड के बीच की जो सेपरेशन है, जो ब्राइट बैंड बनना है उसकी विड्थ, कोई सा भी ब्राइट है सबकी विड्थ बराबर है, चाहे सेंट्रल ब्राइट है, चाहे फर्स्ट ब्राइट है, चाहे सेकंड ब्राइट है, सबकी विड्थ बराबर। और डार्क है उसकी भी विड्थ बराबर। और खास ये कि ब्राइट और डार्क दोनों की विड्थ बराबर, जैसे हम फ्रिंज विड्थ कहते थे, फ्रिंज विड्थ, फ्रिंज किसे कहते हैं? ऑल्टरनेट ब्राइट और डार्क बैंड बन रहे हैं, उस बैंड को ब्राइट बैंड बनाए उसे ब्राइट फ्रिंज, डार्क बैंड बनाए उसे डार्क फ्रिंज, उसकी विड्थ फ्रिंज विड्थ, ठीक है। जबकि डिफ्रैक्शन में कैसा हो रहा है पता है? डिफ्रैक्शन में ऐसे हो रहा है, अभी समझाऊँगा ये ऐसे क्यों बना, प्रूव करेंगे इसको। जो इंटेंसिटी ऐसे इंक्रीज, ये डिफ्रैक्शन की बात कर रहे हैं। ये आपका फर्स्ट डार्क, ये फर्स्ट डार्क, ये फर्स्ट डार्क, ये फर्स्ट डार्क और ये सेंटर ब्राइट, इसकी इंटेंसिटी सबसे ज्यादा ऐसे। यहाँ पे देखो इंटेंसिटी जीरो हो गई है भाई, डार्क बनाए तो इंटेंसिटी जीरो, यहाँ पे भी इंटेंसिटी जीरो, ये ब्राइट बनाए तो इसकी इंटेंसिटी इतनी, इतनी intensity, this is the measurement of intensity, ऊपर तरफ इंक्रीमेंट है ना। अब उसके बाद जो फर्स्ट ब्राइट बनेगा ना, तो देखो इसकी विड्थ इतनी है, फर्स्ट सेंट्रल ब्राइट की विड्थ है ये, this is the width of central bright. तो जो फर्स्ट ब्राइट की विड्थ आएगी, ये सेकंड डार्क आ गया, तो यहाँ बनेगा बीच में ये रहा आपका फर्स्ट ब्राइट, इसकी विड्थ कम हो गई है और इंटेंसिटी भी कम हो गई है, इसकी विड्थ आधी रह गई है। देखो ये तो टू एक्स हो गई और ये वाली जो है इतनी, ये एक्स रह गई, विड्थ भी आधी हुई सेंट्रल ब्राइट की, फर्स्ट ब्राइट, फर्स्ट ब्राइट की विड्थ आधी रह गई सेंट्रल ब्राइट की। और दूसरी बात इंटेंसिटी भी तो कम रह गई है, इसकी इंटेंसिटी इतनी रह गई। अब सेकंड ब्राइट देखेंगे तो देखो यहाँ पे आएगा थर्ड डार्क और बीच में आएगा सेकंड ब्राइट, तो इसकी इंटेंसिटी और कम हो जाएगी। ये लो भैया, लेकिन जो जितनी विड्थ ये है इस सेकंड ब्राइट की, ये सेकंड ब्राइट देखो ये पूरा सेकंड ब्राइट है, है ना, सेकंड ब्राइट, यहाँ पे डार्कनेस आएगी, यहाँ पे डार्कनेस आई है, तो ये सेकंड ब्राइट की जो डार्क विड्थ है वो एक्स बराबर, फर्स्ट ब्राइट की विड्थ सेकंड ब्राइट की विड्थ बराबर, लेकिन इंटेंसिटी देखो और कम हो गई। फिर आगे चलेंगे तो ये डी फोर और बीच में B three centre third bright fringe, इसकी इंटेंसिटी विड्थ तो बराबर रहेगी लेकिन इंटेंसिटी और कम हो जाएगी, इंटेंसिटी और कम घटती चली जाएगी। तो देखो सेंट्रल ब्राइट की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा, फर्स्ट ब्राइट की इंटेंसिटी उससे कम, सेकंड ब्राइट की इंटेंसिटी और कम, थर्ड ब्राइट की इंटेंसिटी और कम, तो इंटेंसिटी डिक्रीज हो रही है। ऑल्टरनेट क्रम से ब्राइट डार्क बैंड बन नहीं, इसमें भी बन थे ऑल्टरनेट ब्राइट डार्क बैंड, लेकिन इसमें सब ब्राइट बैंड की इंटेंसिटी सेम थी, सब ब्राइट बैंड की विड्थ बराबर थी, सब डार्क बैंड की विड्थ बराबर थी, ब्राइट और डार्क बैंड की विड्थ बराबर थी, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ विड्थ सबकी अलग है, इंटेंसिटी भी डिक्रीज हो चली जा रही है, सेंट्रल ब्राइट की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा है। सर इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे? तो करेंगे, ये हमने ऑब्जर्व किया, ये हमने ऑब्जर्व किया, यही है असलियत में diffraction of light. इस, इसको बोलते हैं डिफ्रैक्शन पैटर्न। अगर ऐसा ऑल्टरनेट डार्क ब्राइट बैंड बनते हैं इसमें भी, इसको बोलते हैं हम डिफ्रैक्शन पैटर्न। तो अब हमें यही प्रूव करना है। जानते हो अब हम इसमें किसमें क्या क्या पढ़ना है इसमें मैथमेटिकली। एक, सेंट्रल पर सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज क्यों बनी, फिर उसके बाद डार्क क्यों बनी उसका एक्सप्लेनेशन, फिर ब्राइट बनी तो उसकी इंटेंसिटी घट क्यों गई और इसकी विड्थ ज्यादा क्यों है, और सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट डार्क कितनी दूरी पर बनेगा, सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट ब्राइट कितनी दूरी पर बनेगा, इस सब चीजों की वैल्यू हमें पढ़ना है इसमें। उसको बोलते हैं हम diffraction of light at a single slit, जो कि सबसे वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है इस चैप्टर का। ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आई पहले आपको,
Yes sir.
ये समझ में आया? अब हम आगे क्या पढ़ने वाले हैं वो ध्यान दिया आपने?
Yes sir.
हम इन सबको जो भी मैंने इसमें बताया, एक कि सेंट्रल पर सेंट्रल मैक्सिमम बनता है तो क्यों बना, वहाँ पे इंटेंसिटी कैसे बढ़ गई, एक। दूसरा, फिर डार्क बनता है तो यहाँ डार्क क्यों बना, फर्स्ट डार्क के लिए क्या कंडीशंस हैं, कंडीशंस क्या है फर्स्ट ब्राइट के लिए, सेंट्रल ब्राइट की क्या कंडीशन है, फर्स्ट डार्क की क्या कंडीशन है, फर्स्ट ब्राइट की क्या कंडीशन क्या है कंडीशंस। दूसरी, इसकी इंटेंसिटी ज्यादा क्यों है, इसकी इंटेंसिटी कम क्यों चली जा रही है। तीसरी, इसकी विड्थ कैसे निकालेंगे सर, सेंट्रल ब्राइट कितना चौड़ा है, फर्स्ट ब्राइट की कितना चौड़ा है, उसकी विड्थ कैसे निकालेंगे। तीसरा, सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट डार्क कितनी दूरी पर बनेगा, डिस्टेंस कितनी है, सेंट्रल ब्राइट फर्स्ट डार्क कितनी दूरी पर बनना है, तो ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, सेंटर फर्स्ट ब्राइट इतनी दूरी पर बनना है तो कितनी दूरी पर बनना है, इसको फाइंड आउट कैसे करेंगे सर, है ना। सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट डार्क कितनी दूरी पर बनेगा, सेंट्रल ब्राइट से फर्स्ट ब्राइट कितनी दूरी पर बनेगा, डिस्टेंस, है ना। ये सब चीजों पर चर्चा करेंगे, इन सब चीजों को पढ़ाएँगे, लेकिन कल वाले लेक्चर में। अभी मैं बंद नहीं कर रहा, अभी एक चीज और पढ़ाता हूं आगे, है ना, कल लेक्चर पढ़ेंगे इस चीज को, आगे सुनते हैं। समझ में आपको यहाँ तक? शुरू करते हैं आगे, यहाँ तक आप रीड कर लो।
ये एक्चुअल में डिफ्रैक्शन पैटर्न, अब मैंने बोला कि डिफ्रैक्शन ये है, ये डिफ्रैक्शन है। सर यहाँ लाइट फैल कहाँ रही है? अरे फैल तो रही है, देखो लाइट अगर सीधे चलती तो केवल इतना इल्यूमिनेटेड रीजन होता है ऐसे स्लिट के जस्ट सामने, जबकि यहाँ पे इस पॉइंट सोर्स है, ये बहुत सारे पॉइंट सोर्सेस हैं बीच में ऐसे, तो ये बहुत सारे पॉइंट सोर्सेस हैं, दिस इज अ स्लिट्स ऐसे, और ये according to Huygens principle every ये ऐसे लाइट निकाल रहा है भाई, ऐसे ऐसे, और ऐसे ये यहाँ से निकाल रहा है ऐसे ऐसे ऐसे, ये यहाँ से निकाल रहा है ऐसे ऐसे। तो जब सोचो ये स्क्रीन है, तो हमें अगर लाइट सीधे सीधे चलती, वेव के फॉर्म में नहीं चलती, लाइट वेव के फॉर्म में नहीं चलती है, तो लाइट सीधे चलती तो इतना इल्यूमिनेटेड रीजन होता। लेकिन देखो ये लाइट नीचे भी जा रही है, इधर भी जा रही है ऐसे, और इधर तो पूरे में फैली जाएगी। देखो ये लाइट पूरे में, यहाँ पर पूरे में रोशनी होगी इस वाले में, तो इसमें भी होगी, तो ये लाइट ऊपर भी तो फैल रही है, देखो ये लाइट ऐसे, देखो ऐसे, देखो ऐसे, है ना, ऐसे ऐसे, ये देखो ऐसे, ये ऐसे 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 ये वाली फैल रही है, है ना, ये, ये। सर ये तो सुपरइम्पोज कर रही है, ओवरलैपिंग नहीं कर रही, कर तो रही है, और ओवरलैपिंग होगा तभी तो इंटरफेरेंस होगा, दो वेव का ओवरलैपिंग होना चाहिए ऐसे, ऐसे। अब इसको वेव फ्रंट के रूप में देखेंगे तो ऐसे ऐसे, इसके वेव फ्रंट बनाएँगे तो ऐसे, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं आपके, इसके वेव फ्रंट बनाएँगे तो ऐसे, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अभी तो मैंने तीन के दिखाए हैं, सभी पार्टिकल से निकलती हैं वेव्स ऐसे, इसीलिए तो डिफ्रैक्शन पैटर्न ऑब्टेन हो रहा है यहाँ पे, एक तरह से इंटरफेरेंस ही हो रहा है यहाँ पे भी, है ना, अलग नहीं है। लेकिन हो कितने स्लिट से रहा, एक सिंगल स्लिट से। उसमें यंग के एक्सपेरिमेंट में कितनी स्लिट थी, दो स्लिट से। इंटरफेरेंस का होता है जब दो स्लिट हो और एक सिंगल स्लिट हो तो, तो डिफ्रैक्शन होता है लाइट का। लेकिन कंडीशन क्या होनी चाहिए, डी लैम्डा से कम रहना चाहिए या फिर बराबर रहना चाहिए। समझ में आया? ये कंडीशन होनी चाहिए, तब लाइट का डिफ्रैक्शन होगा सिंगल स्लिट से। अगर हम यंग एक्सपेरिमेंट्स में, यंग और डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट्स में क्या ये कंडीशन है? यंग के एक्सपेरिमेंट में ये कंडीशन है बेटा, ये वाली, ये वाली यंग के एक्सपेरिमेंट्स में है क्या?
No sir.
No sir.
है, है, अरे है।
No sir.
फिर मैंने शुरुआत में बता दिया डी क्या है बेटा। आपने वहाँ पर जो स्लिट बनाई थी एस वन एस टू, वो बहुत ही पतली बनाई थी ऐसे, बहुत ही पतली ऐसे, बहुत ही पतली स्लिट बनाई थी। ये एस वन, ये एस टू, ये जो इसकी जो विड्थ है, विड्थ आप इसको देख रहे हो, इसको मत देखो, इसकी बात नहीं कर रहा। What the name of D, width of slit, विड्थ ऑफ स्लिट। लेकिन यहाँ डी का नाम क्या था? विड्थ नहीं है, ये सेपरेशन है ये तो। हाँ, ये Separation, ये सेपरेशन तो बेटा लैम्डा से बहुत बड़ी है, ये मिलीमीटर में होती है डी, मिलीमीटर में, एक मिलीमीटर में, तो डी तो बहुत बड़ा है लैम्डा से, तो डी लैम्डा से बहुत बड़ा है।
Yes sir.
लेकिन मैं इस डी की बात ही नहीं कर रहा, डी कौन से वाली सेपरेशन की बात नहीं कर रहा मैं, मैं तो इसकी विड्थ की बात कर रहा हूं। ये जो विड्थ ले रहे हैं डब्ल्यू वन मानते थे, ये बहुत ही पतला छेद करते थे यहाँ पे भी, बहुत ही पतला, ऐसा ही कंडीशन में। सुनाई दिया? वहां पे बोला भी है Narrow slits use करनी है, नैरो स्लिट्स, बहुत पतला छेद।
Yes sir.
और मैंने शुरुआत में बोला था कि बहुत पतला छेद करते हैं, बोला था कि नहीं? अरे बताओ, तो यंग के
Yes sir.
Yes sir.
Experiment में भी slit Narrow है, कैसी हैं?
Yes sir.
Narrow है।
Narrow slits.
Narrow.
Narrow है, और इस कंडीशन को फुलफिल करती हैं क्या?
Yes sir.
D the width of slit, D the width of
Yes sir.
Yes sir.
slit, not D S one S two के बीच की सेपरेशन। एस वन एस टू की सेपरेशन नहीं मान, मत मानो इस डी को। D the width of slit, इसकी विड्थ, इसकी विड्थ बहुत ही पतली लैम्डा के बराबर तो फुलफिल करती है वहां पे भी। अरे समझ में आया?
Yes sir.
और दूसरा, अगर इसकी एक स्लिट को बंद कर दें तो इंटरफेरेंस नहीं होके क्या होगा?
Yes sir.
Diffraction.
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 Single slit से डिफ्रैक्शन होता है और डबल स्लिट से इंटरफेरेंस।
Interference.
Single slit अगर इसकी एक स्लिट को क्लोज कर देंगे तो ये वाली कंडीशन में इसकी जो विड्थ है डी, वो वास्तव में लाइट की लैम्डा के ऑर्डर की होती है, बहुत पतली छेद करते हैं इसमें भी। एक बंद कर दिया तो सिंगल स्लिट रहेगा, सिंगल स्लिट से होता है डिफ्रैक्शन, डबल स्लिट से होता है इंटरफेरेंस। वो समझ में आया?
Yes sir.
Sir.
ध्यान रखना इस चीज को, गड़बड़ कर देते हैं बच्चे, उस डी को इस डी से कंपेयरिंग करते हैं। ये वाला डी विड्थ ऑफ स्लिट है और वो वाला डी दो स्लिट के बीच की सेपरेशन थी, विड्थ नहीं थी स्लिट की। हम यहाँ D width of slit lambda के ऑर्डर का होना चाहिए, ये बोल रहे हैं। कंफ्यूजन खत्म है ये वाला?
Yes sir.
Yes, sir.
Yes sir.
अच्छा, एक चीज और सुन लो, डिफ्रैक्शन दो टाइप का होता है। Diffraction, types of diffraction, types of, इसको और पढ़ लेते हैं, फिर कल पढ़ेंगे diffraction of single slit, types of diffraction. कल छुट्टी मत करना, diffraction of slit, types of diffraction of light. तो देखो दो टाइप का डिफ्रैक्शन होता है, एक फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन, एक फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन। एक होता है फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन और एक फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन। सर ये फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन का मतलब, अरे साइंटिस्ट का नेम है फ्रेस्नेल, उन्होंने कुछ बताया।
फ्रॉनहोफर भी साइंटिस्ट का नेम है। उन्होंने अपने अपने नाम से अलग अलग तरीके से कहा कि ऐसे डिफ्रेक्शन कर लो, लाइट का डिफ्रेक्शन, तो इसे फ्रॉन फ्रेस्नेल और फ्रॉनहोफर डिफ्रेक्शन बोल देते हैं, लेकिन डिफ्रेक्शन डिफ्रेक्शन ही होता है, ठीक है। अब जरा समझो दोनों में अंतर क्या है। तो हम पहले फ्रेस्नेल डिफ्रेक्शन बता रहे हैं। इन्होंने क्या किया कि फ्रेस्नेल डिफ्रेक्शन में उन्होंने बोला कि भाई एक सिंगल स्लिट ले लो, ठीक है, ऐसे एक सिंगल स्लिट ले ली, मैंने कहा ले ली, और उसकी डी जो विड्थ है, विड्थ ऑफ डी है, डी वो लैम्डा के से छोटी या डी बराबर लैम्डा के, ये कंडीशन उन्होंने सेटिस्फाई कर ली इसमें, मैंने कहा ठीक है। यहाँ पे उन्होंने एक पॉइंट सोर्स रख लिया, क्या रख लिया, मोनोक्रोमेटिक रखना, monochromatic point source, monochromatic point source. तो एक बात बताओ, इस मोनोक्रोमेटिक पॉइंट सोर्स की slit A B, what the name of A B, A B किसका नाम है, स्लिट ए बी का। स्लिट ए बी क्या है, ए बी नाम रखा slit, narrow slit, narrow slit A B, slit का नाम रख लिया मैंने A B, narrow slit A B, इसकी विड्थ डी है ना। तो ये तो स्लिट ए बी के ये पॉइंट सोर्स फाइनाइट डिस्टेंस पर है, स्लिट ए बी से ये पॉइंट सोर्स फाइनाइट डिस्टेंस पर है या इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है,
Finite.
Finite.
Finite होगा।
फाइनाइट। और ये स्क्रीन रख ली इसने कैपिटल डी दूरी पर, ये स्क्रीन, तो स्लिट से ये स्क्रीन रखी कैपिटल डी दूरी पर, तो ये स्क्रीन स्लिट ए बी से फाइनाइट डिस्टेंस पर है या इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है,
फाइनाइट।
Finite.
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 तो स्लिट ए बी से जो सोर्स है वो फाइनाइट डिस्टेंस पर हो, स्लिट ए बी से स्क्रीन है वो भी फाइनाइट डिस्टेंस पर हो। अगर ऐसा अरेंजमेंट करोगे तो ये होता है फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन। फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन में क्या है कि आपने एक देखो फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन है तो डिफ्रैक्शन तो किससे होता है, स्लिट से। तो आप एक स्लिट लो, एक सोर्स लेना, एक स्क्रीन लेना है। अगर स्लिट ए बी से नैरो स्लिट ले रहे हैं, कंडीशन तो यही है, लेकिन जो नैरो स्लिट ए बी है उससे जो सोर्स है वो फाइनाइट डिस्टेंस पर हो, और स्लिट ए बी से जो स्क्रीन है वो भी फाइनाइट डिस्टेंस पर हो। तो ऐसा अगर अरेंजमेंट करते हैं तो ऐसे इस, इससे जब इस वाली कंडीशन में जो डिफ्रैक्शन होगा लाइट का, उसको हम बोलेंगे फ्रेस्नेल डिफ्रैक्शन। सर इसमें क्या होगा, तो इसमें तो पढ़ा चुका हूं आपको, लाइट ऐसे चलेगी, ये लाइट ऐसे चलेगी, ये लाइट ऐसे चलेगी। तो इसमें कैसा इंसिडेंट किया वेव फ्रंट, प्ले स्फेरिकल ऐसे इंसिडेंट स्फेरिकल वेव फ्रंट किया। अब ये वाली कंडीशन है तो यहाँ पे लाइट फैल जाएगी भाई, किधर की तरफ, शैडो रीजन में। अगर लाइट इतना इल्यूमिनेटेड रीजन होता, लेकिन ये लाइट यहाँ पे फैल गई भैया ऐसे, तो अगर फैला बड़ा आपका इसका ऐसे, तो ये देखो ऐसे लाइट चल रही है आपकी ऐसे बड़े उसमें, तो इल्यूमिनेटेड रीजन बढ़ गया। शैडो रीजन में लाइट इस शार्प ऐसे बैंड करके इल्यूमिनेटेड शैडो रीजन में एंटर कर गई।
है ना, बेंड करके। तो इसको हम क्या बोलते हैं? फ्रेजनल डिफ्रैक्शन। आपको फ्रेजनल डिफ्रैक्शन बस इतना बताना है कि स्लिट ए बी से जो पॉइंट सोर्स है वो फाइनाइट डिस्टेंस पर, और स्लिट ए बी से जो स्क्रीन है वो भी फाइनाइट डिस्टेंस पर हो। अगर ऐसा अरेंजमेंट करके हम डिफ्रैक्शन पैटर्न ऑब्टेन करेंगे तो उसे बोलेंगे हम क्या? उसे हम बोलेंगे फ्रेजनल डिफ्रैक्शन। ठीक है, फ्रेजनल डिफ्रैक्शन आप पढ़ सकते हो नोट्स में से। आगे अगला है फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन। सर ये फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन क्या है? तो फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन की बात करते हैं। फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन में कहा गया कि भाई एक प्लेन स्लिट ले लो, स्लिट ले लो, स्लिट हम स्लिट से ही पढ़ेंगे। ये स्लिट ले ली, मैंने कहा ठीक है, ये स्लिट की विड्थ है डी, ये लैम्डा के ऑर्डर की या डी लैम्डा से छोटी, ये कंडीशन तो होनी चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि भाई कि जो सोर्स है ना वो स्लिट से इनफाइनाइट डिस्टेंस पर हो, स्लिट ए बी से सोर्स कितनी डिस्टेंस पर हो? इनफाइनाइट डिस्टेंस पर हो। स्लिट ए बी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, तो बताओ वहाँ से आने वाली लाइट कैसी होगी, पैरेलल या कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग?
Parallel.
Parallel.
वहाँ से रेज पैरेलल आएँगी भाई इस पर।
Parallel.
अगर सोर्स कहाँ रखेंगे हम स्लिट से इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, तो वहाँ से आने वाली रेज पैरेलल आएँगी, आएँगी कि नहीं? अरे बताओ
Yes sir.
Yes sir.
तो कैसा वेव फ्रंट इंसिडेंट किया हमने?
Sir.
Plane wavefront.
Plane wave front.
Plane wave.
plane wave front Incident किया। सोर्स कहाँ है स्लिट से?
Infinite.
Infinite distance.
Infinite distance पर।
ओहो भैया ये क्या कर दिया तुमने सर? इसका मतलब हम एसपी क्लासेस में तो स्लिट रखेंगे, है ना, और मुस्कान शर्मा के घर सोर्स रखे आएँगे, और ऋतु गुप्ता के यहाँ हम, ऋतु नहीं प्राची गुप्ता के यहाँ हम जो है स्क्रीन रख लेंगे, दूर दूर रख लेंगे। एक्सपेरिमेंट करने के लिए हम फोन करके कहेंगे मुस्कान शर्मा लाइट जला दे, स्लिट मेरे पास रखी है, स्क्रीन पे जाके देखेंगे। अरे भैया अरे ऐसा कुछ नहीं है, समझो इसका मतलब, समझो इसका मतलब हम ऐसी लाइट कैसे, इसको, इस अरेंजमेंट को कैसे बना सकते हैं। एक यहाँ ले लेंगे हम डबल कॉन्वेक्स लेंस, क्या ले लेंगे? डबल कॉन्वेक्स लेंस ले लिया, एल वन ले लिया सर। फिर क्या करोगे सर? तो मैंने कहा अब करेंगे हम एक सोर्स रख देंगे, मोनोक्रोमेटिक सोर्स इस लेंस के फर्स्ट फोकस पर। मैंने कहा अच्छा, इसके फर्स्ट फोकस पर, ये फर्स्ट फोकस है ये रहा, और इस पर एक सोर्स रख दिया, मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट रख दिया सर। तो अब लाइट ऐसे चलेगी, ऐसे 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 ऐसे। हम जानते हैं कि जब सोर्स कहाँ रखा हो फोकस पर, तो वहाँ से चलने वाली लाइट आफ्टर रिफ्लेक्शन कैसी हो जाती हैं, पैरेलल। ये देखो पैरेलल हो गई। तो सोर्स मैंने इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखा क्या?
No sir.
Hmm?
No sir.
No sir.
लेकिन बोल तो यही रहे हैं, बोल तो रहे कि स्लिट ए बी से सोर्स कितनी डिस्टेंस पर रखें, इनफाइनाइट डिस्टेंस पर। तो जानते हो इसको बच्चे अलग तरीके से सोचते हैं। जानते हो, बस मैं ये कहना की कोशिश कर रहा हूँ, जब स्लिट ए बी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर होगा तो स्लिट ए बी पर लाइट कैसे इंसिडेंट होगी? अगर मैं क्वेश्चन पूछूँ आपसे, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि भाई स्लिट ए बी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखा है, तो बताओ स्लिट पर लाइट ए बी पर, स्लिट ए बी पर लाइट कैसे इंसिडेंट होगी?
Parallel.
Parallel.
Parallel. तो आपके हिसाब से सोर्स जब इंफिनिटी पर रखा होता है तो उस पर लाइट पैरेलल इंसिडेंट होती है, तो आपको पैरेलल लाइट ही तो इंसिडेंट करनी है। भैया मैंने ऐसे अरेंजमेंट कर दिया, हो गई बात खत्म। अब रख गया ना सोर्स इंफिनिटी पर है कि नहीं? बताओ बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, आगे बढ़े। इसके बाद अब लाइट जब चल रही है ऐसे, तो ये लाइट जो स्क्रीन है ना, वो स्क्रीन भी, ये स्क्रीन है वो स्लिट एबी से इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखी हो, स्लिट एबी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखा हो, स्लिट एबी से स्क्रीन भी इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखी हो। आ रहा है, स्क्रीन भी इनफाइनाइट डिस्टेंस पर हो, सर स्क्रीन भी इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, सर ऐसे कैसे कर लोगे? तो जानते हो ऐसे कैसे कर लेंगे? यहाँ पे एक हम फिर एक क्या रख लेंगे, लेंस, ऐसे ये लेंस रख लिया, डबल कॉन्वेक्स लेंस ऐसे, और इस स्क्रीन को इसके सेकंड फोकस पर रख देंगे। इस स्क्रीन को हम इसके सेकंड फोकस पर रख देंगे। रख दिया सर, तो देखो एक रेज ये आई ऐसे ही, ये रेज ऐसे आई, ये रेज ऐसे आई, ये रेज ऐसे आई, ये रेज ऐसे आई, और ये रेज हमें मालूम है कि सेकंड पैरेलल आ रही है। कैसे आ रही है? पैरेलल। तो ये कहाँ पर मुड़ जाएँगी? सेकंड फोकस पर मीट करेंगे सारी, मीट करी सर यही। अब सर और भी तो जाएँगी यहाँ पे ऐसे ही, यहाँ से ऐसे गई, यहाँ से भी ऐसे गई, यहाँ से भी ऐसे गई, यहाँ से भी ऐसे गई, यहाँ से भी। सर ऐसे कैसे चली जाएँगी? सबसे ऐसे कैसे चली जाएँगी? तो भैया जो आपने स्लिट बनाई, आपने जो स्लिट बनाई ए बी, इसमें बहुत सारे क्या हैं? पॉइंट सोर्सेस। मैंने कहा यहाँ हैं। अब ये बताओ यहाँ से लाइट ऐसे भी जाती है, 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 ऐसे यहाँ से लाइट ऐसे भी जाती है, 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 यहाँ से लाइट ऐसे जाती है, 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 ऐसे जाती है। अभी मैंने ये वाली जो लाइट ली ना, ये कौन सी ली? मैंने ये वाली ले ली, ये वाली ले ली और ये वाली ले ली। ये सीधी चली गई। जा रही है कि नहीं जा रही? जा रही है। और ये वाली मैंने कौन सी ली है? ये मैंने ये वाली ले ली, ये ले ली ये ले ली और ये ले ली। जा रही है कि नहीं जा रही है? जा रही है। तो ये सब पैरेलल चल रही है ना। ये लाइट गई पैरेलल, ये लाइट पैरेलल गई, ये लाइट पैरेलल पैरेलल पैरेलल। जब जानते हैं लाइट पैरेलल जाती है तो आपको याद हो, जब ये सारी लाइट पैरेलल जाएँगी ऐसे तो आपको याद हो ये यहाँ पे मीट कर जाएँगे भाई ऐसे। सर यहाँ पे क्यों मीट कराई आपने ऐसे ऐसे? सर ये ऐसे कैसे मीट कर गई? तो आप जरा समझो, आपको याद हो कि लाइट अगर ऐसे आ रही है ऐसे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो ये कहाँ पर मीट करती थी? सेकंड फोकस पर। मैंने कहा ठीक है सर, अगर लाइट ऐसे आ रही हो तो ऐसे पैरेलल आ रही हो ऐसे, तो ये आपस में पैरेलल नहीं है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं है, लेकिन ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है? इन्फिनिटी पर। इमेज कहाँ बनती थी याद है आपको? ये सेकंड फोकस है, लाइट सीधे जाएगी, ये इसके जस्ट यहाँ बनेगी, F2 के जस्ट ऊपर, याद आ रहा है आपको? F2 के जस्ट ऊपर। अगर लाइट ऐसे आ रही होती, ऐसे और ऐसे, देखो लाइट पैरेलल है तो ऑब्जेक्ट तो इन्फिनिटी पे रखा है, इसमें भी पैरेलल लाइट है तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे रखा है, इसमें भी पैरेलल लाइट है तो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे रखा है, इमेज फोकस में बनती है। तो इस वाले केस में लाइट सीधी जाएगी और ये आपका सेकंड फोकस है, ये रहा, तो ये सेकंड फोकस है F2, तो ये लाइट यहाँ पे, इमेज यहाँ पे बनेगी। तो देखो एक बार इमेज यहाँ बन रही है, एक बार यहाँ बन रही है और एक बार यहाँ बन रही है, ऊपर नीचे बन रही है। बन तो अगर यहीं से आप इसके एक स्क्रीन खींच दो ऐसे, तो बन तो सेकंड फोकस पे ही रही है, ये सेकंड फोकस बन रही है, सेकंड फोकस बन रही है, ये भी सेकंड फोकस बन रही है। याद आया?
Yes sir.
Yes sir.
तो बच्चे सोचते हैं कि सर ऐसा नीचे भी होगा, मैंने कहा क्यों नहीं होगा भैया, ये लाइट भी तो चल रही है ऐसे ही, ये लाइट ऐसे चल रही है, ये लाइट ऐसे चल रही है, तो ये सब पैरेलल लाइट निकलेंगी या नहीं निकलेंगी? तो उधर भी लाइट निकल सकती है पैरेलल ऐसे। अरे कुछ समझ में आया? अब इसको समझो ना, एक ये पॉइंट सोर्स है, they have the second, uh, new source of secondary wavelet and emit the all secondary wavelet in all direction, as you all direction, ये ऑल डायरेक्शन। तो सबको एक साथ सोचो भाई, कुछ रेज सादे भी सीधे भी जा रही होंगी, कुछ ऐसे भी, लेकिन देखो ये सारी पैरेलल ले ली मैंने, तो इसके ये ऐसे जा रही है तो इसके पैरेलल में भी तो इसमें एक होगी, इसमें भी एक पैरेलल होगी इसकी। अरे समझ में आया कि नहीं? अरे बताओ बताओ।
Yes sir.
Yes sir.
और ये सब जाके नहीं इस जगह पे सुपर इम्पोज हो गई भाई। अभी बताऊँगा ये ऐसे कैसे हो रही है, बताऊँगा अभी। आ रहा है कि नहीं है? देखो ये सारी, तो देखो इन सब का सुपरइम्पोजिशन हो रहा है, इन सब का सुपरपोजिशन हो रहा है, इन सब का सुपरपोजिशन, तो ये देखो सुपरपोजिशन नहीं हो रहा। अरे वेव का सुपरइम्पोजिशन हो रहा है नहीं हो रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
interference हो रहा है कि नहीं?
Yes sir.
इंटरफेरेंस हो रहा है कि
Yes Yes sir.
Yes sir.
और इंटरफेरेंस हो रहा है तो ब्राइट डार्क बैंड बननी चाहिए कि नहीं बननी? अभी यही है कि और भी हैं, यहाँ से और भी हो सकते हैं ऐसे। ये वाली वेव तो अभी तो मैंने ये वाली ली, अब मैं ये वाली लूँ, फिर मैं ये वाली लूँ, ऐसे इसमें से देखो इसके करस्पॉन्डिंग लेंगे, ये वाली ली है तो इसमें से ये वाली ले लेंगे, ये दोनों रेज पैरेलल हैं ऐसे, तो और भी निकल सकती हैं यहाँ से, ऐसे नहीं आया कि नहीं, ऐसे एक यहाँ से निकल गई, एक यहाँ से निकल गई ऐसे, फिर वो इस जगह पर लेंस छोटा पड़ गया, लेंस ऐसे ये पड़ी ये जगह पे सुपरपोजिशन ऐसे। कुछ समझ में आया कुछ? <laughs>
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
हो रहा है समझ में आ रहा है कुछ? ये है फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन। एक बात बताओ, इसमें, इसमें सभी इमेज कहाँ पर बन रही है? सेकंड फोकस में बन नहीं बन रही? देखो देखो, और सेकंड फोकस में इमेज बन रही है, that means जब लाइट इमर्ज हो रही है, ये लाइट पैरेलल होंगी, ये लाइट भी पैरेलल है, ये भी लाइट पैरेलल है, है कि नहीं?
Yes sir.
तो ये लाइट तो सारी पैरेलल है ना, और सेकंड फोकस में नहीं है, तो स्क्रीन कहाँ पर रखी है भैया? इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रखी है।
Infinite
किससे?
स्लिट एबी से।
आप Slit एबी से।
Ops.
आप इसको मत देखो सर, सोर्स तो ये रहा। अरे भैया ये लाइट पैरेलल निकल रही है, पैरेलल जब पैरेलल होता है ना तो हम सोर्स को इन्फिनिटी मान लेते हैं। आप एक बात बताओ, अगर लाइट इस पर पैरेलल पड़ रही है लेंस पर, तो बताओ ये लाइट पैरेलल पड़ी इस पे, तो बताओ ऑब्जेक्ट कहाँ है? इंसिडेंट रे है ना, ऑब्जेक्ट कहाँ है?
Infinite.
Infinite.
ठीक है, अब बताओ लाइट इमर्ज हुई पैरेलल, बताओ इमेज कहाँ बनेगी?
Infinite पर।
इनफाइनाइट पे। तो देखो ये सारी लाइट इमर्ज हुई पैरेलल ही तो इमर्ज हुई है, कोई से भी देख लो, कोई से भी देख लो, तो इमेज कहाँ बनेगी?
फोकस पर।
फोकस पर।
बे बेवकूफो, इन्फिनिटी पर। वो तो लेंस बना रहा है, ऐसा हटाओ, अगर ये नहीं होता तो कहाँ पे बनती?
इन्फिनिटी पर।
इनफाइनाइट।
इन्फिनिटी पर। Yes sir.
इसे नहीं
Infinity पर।
इनफिनाइट पर।
हटाओ, सोर्स कहाँ रखा है? सोर्स।
इन्फिनिटी।
इनफाइनाइट पर।
इन्फिन इनफिनाइट पर।
अब समझ में आ गया? अरे तो समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
Sir.
तो स्क्रीन इन्फिनिटी पे थोड़ी रखेंगे, स्क्रीन यहाँ रख के लेंस का यूज करके निकल लेते ना। स्लिट से के लिए तो स्क्रीन इन्फिनिटी को होनी चाहिए, अब स्लिट के लिए ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होना चाहिए। आया कि नहीं source?
Yes sir.
Yes sir.
Fraunhofer diffraction में हम बोलते हैं कि भाई स्लिट एबी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर होना चाहिए। फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन बोलते हैं स्लिट एबी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर। इसका मतलब है भैया लाइट पैरेलल इंसिडेंट हो। स्लिट एबी से स्क्रीन इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, इसका मतलब है जो लाइट इमिट हो वो पैरेलल इमिट हो। तो ये सारी लाइट पैरेलल ही तो इमिट हो रही है, ये भी पैरेलल है, ये भी पैरेलल है, ये भी पैरेलल है, ये ग्रुप बनना है ना पैरेलल का।
नहीं आया बेटा?
आ गया।
यस Sir आ गया।
आ गया sir.
यही यही हमारा फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन कहलाता है। और इसको हम ऑब्टेन कर सकते हैं दो लेंसों की हेल्प से, इन चीजों को ऐसे बना सकते हैं हम। स्क्रीन यहीं पे रख लेंगे कैपिटल डी दूरी पर, और सोर्स भी पास ही रख लेंगे, ज्यादा दूरी पर नहीं है, बहुत पास ही रखा है। लेकिन लाइट पैरेलल इंसिडेंट हुई तो हम कहेंगे कि लेंस के लिए ये लाइट कहाँ से आ रही है, इन्फिनिटी से आ रही है। ये पैरेलल लिमिट हो रही है तो हम कहेंगे इस स्लिट से लाइट कहाँ जा रही है, इन्फिनिटी पे जा रही है, इन्फिनिटी पे जाके मिलेंगी, ये मिलेंगी नहीं अदरवाइज कहीं। ये लाइट कहीं मिलने वाली नहीं है, ये लाइट कहीं मिलने वाली नहीं है, ये लाइट कहीं मिलने वाली नहीं है, ये लाइट कहीं सुपरइम्पोज होने वाली नहीं है, लेकिन लेंस की हेल्प से उसे सुपरइम्पोज करा देंगे स्क्रीन पर। ठीक है, ये फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन, फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन समझ में आया। स्लिट एबी से सोर्स इनफाइनाइट डिस्टेंस पर हो और स्लिट एबी से स्लिट स्क्रीन भी इनफाइनाइट डिस्टेंस पर हो, अगर हम ऐसा अरेंजमेंट करें तो उसे फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन कहेंगे। लेकिन ऐसा अरेंजमेंट हम करेंगे तो उसको कैसे हम ऑब्टेन कर पाएंगे, दो लेंस की हेल्प से, एक लेंस एल वन और एक लेंस एल टू की हेल्प से हम ऐसा अरेंजमेंट बना पाएंगे। ठीक है, समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो ये हमारा फ्रॉनहोफर Diffraction हो गया।
Yes sir.
कल देखते हैं हम इसमें diffraction of light single slit. Timing रहेगा सवा ग्यारह बजे, ग्यारह बीस पे भी हो सकता है, ग्यारह बीस पर लिंक आए शायद आपको ग्यारह पंद्रह पे भी आ सकता है, और साढ़े ग्यारह बजे क्लास शुरू होगी। ठीक है, thank you.
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
Sir.